क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है? Yes my dear friends, very very good morning everyone. फटाफट फटाफट मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है और क्या आप लोग आज के दमदार सेशन के लिए रेडी हो क्या? बहुत मजा आएगा आज। Yes, a very very warm welcome to all of you. Good morning, good morning my dear friends, welcome to our next session. And हम लोग यहां पर जो आज सेशन कंडक्ट करेंगे ना, वो सेशन अनदर लेवल अप जाने वाला है। क्या आप सब लोग रेडी है इस चीज के लिए? दमदार दमदार सा सेशन, ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर, कंफर्मेशन चाहिए मुझे एक बार आप सबसे, और फटाफट फटाफट जुड़ जाइए, जुड़ जाइए, ताकि आज का भी सेशन हमारा रोज की तरह रॉकिंग, सुपर रॉकिंग रहेगा। कम ऑन एवरीवन। तो हम लोगों ने स्टार्ट कर लिया है लेवरेज के साथ। सर लेवरेज क्या था? Leverage is advantage my dear friends. कितने टाइप के लेवरेज थे? तीन टाइप के लेवरेज थे। सबसे पहला लेवरेज का टाइप था DOL, degree of operating leverage. उसके अंदर क्या होता है सर? ऑपरेटिंग पार्ट होता है बेटा, सेल्स से शुरुआत होती है, माइनस किया जाता है वेरिएबल कॉस्ट, मिलता है आपको कंट्रीब्यूशन, माइनस करते हो आप फिक्स कॉस्ट, फिर मिल जाता है आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट, मतलब ईबीआईटी। तो सेल्स से लेकर ईबीआईटी तक के पार्ट को हम लोग बुलाते हैं ऑपरेटिंग पार्ट। यस सर, याद आ गया, ऑपरेटिंग पार्ट तो याद आ गया सर। इसके अंदर क्या होता है, आप सेल्स को बढ़ाते हो दस परसेंट से सपोज, चलो एक काम करते हैं, नंबर्स दूसरे लेकर आज और ट्राई करते हैं ताकि हमारा और ज्यादा अच्छा रिवीजन हो, ठीक है। तो देखिए, सेल्स माइनस किया वेरिएबल कॉस्ट, मिल गया कंट्रीब्यूशन, माइनस किया फिक्स कॉस्ट, आ गया ईबीआईटी। सेल्स को अगर आप बढ़ा रहे हो दस परसेंट से, सेल्स को अगर आप बढ़ा रहे हो दस परसेंट से, सुनो अच्छे से, और उसकी वजह से आपका ईबीआईटी जो है वो पच्चीस परसेंट से बढ़ा, आपका जो प्रॉफिट है वो पच्चीस परसेंट से बढ़ा है गाइस। तो क्या आप बता सकते हो कि आपका डीओएल कितना है? तो आप बता सकते हो क्या आपका डीओएल कितना है? सर कितने क्लास होंगे यूट्यूब पर? यूट्यूब पर चलता जाएगा बेटा, आज का तो क्लास है, कल का भी रहेगा, may be another day, five days कम से कम यूट्यूब पर लेंगे, डोंट वरी, फाइव डेज हम लोग यूट्यूब पर लेंगे, फिर हम चले जाएंगे हमारे ऐप पर, ठीक है।
यस, बताइए फटाफट फटाफट बताइए दोस्तों। सबसे पहले सेल्स, सेल्स बढ़ गया आपका 10% से और उसकी वजह से because of that your EBIT is increasing by 25%। Now what will be your DOL, degree of operating leverage आपका कितना रहेगा उस केस में? मुझे ये आंसर आपसे चाहिए, मुझे ये आंसर जो है ये आपसे चाहिए। और उसके बाद हम जाते हैं फाइनेंशियल पार्ट पर। अगर फाइनेंशियल पार्ट की अगर मैं बात करूं तो guys financial part starts with EBIT sir, minus होता है इंटरेस्ट, मिलेगा आपको ईबीटी, माइनस करोगे आप टैक्स, मिल जाता है आपको earning after tax. Earning after tax को हम एनआई बुलाएंगे अगर प्रेफरेंस शेयर्स नहीं है तो नेट इनकम, एंड उससे मिल जाता है आपको अर्निंग पर शेयर ईपीएस। यहां पर अगर 25% से बढ़ जाए और उसकी वजह से, ये देखो ये 25 जो है मैंने कंटिन्यू कर दिया इधर, 25% से बढ़ जाए और उसकी वजह से रिजल्टेंट जो है आपका ईपीएस 50% से बढ़ जाता है, 50% से अगर आपका ईपीएस बढ़ जाता है, now tell me my dear friends, now tell me कि आपका फाइनेंशियल लेवरेज कितना है, डीएफएल आपका कितना रहेगा माय डियर फ्रेंड्स, बताइए फटाफट फटाफट। कमान फ्रेंड्स, फटाफट मुझे आंसर्स चाहिए आपसे। क्या फर्स्ट केस में आप आपका डीएफएल बता सकते हो मुझे कितना है, और ये वाले केस में डीएफएल चाहिए मुझे, उस वाले केस में मुझे डीओएल का आंसर चाहिए आप लोगों से। बताइए फटाफट। डीओएल इस केस में आएगा दोस्तों, यस 2.5 टाइम्स डीओएल। डीओएल कितना आएगा? 2.5 टाइम्स आएगा। सर कैसे आएगा DOL 2.5 times sir? Because friends DOL is nothing but percentage change in EBIT divided by percentage change in sales. So my dear friends, it will be 25% divided by 10% and your answer comes to 2.5 times. Everybody, everybody, my answer comes to 2.5 times. Are you getting the same, same answer?
यस, बढ़िया है, बढ़िया है, जुड़ जाओ सब लोग, फटाफट फटाफट आंसर देने में जुड़ जाओ। तो यहां पर लिखा है डीएफएल डीओएल जो है वो 2.5 है बिकॉज आपने सेल्स बढ़ाया 10% से, 10% से, और उसकी वजह से आपका ईबीआईटी बढ़ा 25% से। सर बड़ा ऐसा हुआ क्यों? बिकॉज ऑफ फिक्स कॉस्ट बेटा। जब तुम सेल्स बढ़ाते हो तो तुम्हारा वेरिएबल कॉस्ट भी 10% से बढ़ता है। ऑब्वियस सी बात है कि तुम्हारा कंट्रीब्यूशन भी 10% से ही बढ़ेगा, बट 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 जो फिक्स कॉस्ट है वो सेम रहता है दोस्तों, तो इसकी वजह से रिजल्टेंट प्रॉफिट ज्यादा बढ़ता है, रिजल्टेंट प्रॉफिट ज्यादा बढ़ता है। तो अगर ऐसी बात है दोस्तों तो फिक्स कॉस्ट का ही इंपैक्ट मेजर कर लेते हैं। आपका सेकंड फॉर्मूला आएगा और DOL is equal to fix cost के पहले क्या नजर आ रहा है आपको? फिक्स कॉस्ट के पहले सर कंट्रीब्यूशन है, और फिक्स कॉस्ट के बाद क्या नजर आ रहा है आपको? फिक्स कॉस्ट के बाद ईबीआईटी है। तो फॉर्मूला बनेगा कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। फॉर्मूला क्या बनेगा आपका? कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। यस, बढ़िया है, यहां तक का पार्ट सबको समझ गया है। तो डीएफएल के दो फॉर्मूलेज आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं आपको, डीएफएल के दो फॉर्मूलेज है, दोनों भी आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। Percentage change in EBIT divided by percentage change in sales, और दूसरा है contribution divided by EBIT, EBIT. Yes, तो ये दो फॉर्मूलेज हमने डिस्कस किए थे लास्ट सेशन में। अब बात करेंगे दोस्तों फाइनेंशियल लेवरेज के बारे में। आपने फाइनेंशियल लेवरेज के हद तक आपके ईबीआईटी को बढ़ाया 25% से, बट रिजल्टेंटली आपका ईपीएस ज्यादा बढ़ा है, 50% बढ़ा है। सो इट इज बिकॉज आपको फायदा मिला है, आपको बेनिफिट मिला है। जितने से आपने आपका प्रॉफिट बढ़ाया उससे ज्यादा आपका ईपीएस डबल बढ़ गया, double to be more precise. तो आपको एडवांटेज भी तो डबल मिला है, और इसी वजह से यहां का फॉर्मूला बनेगा DFL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. Percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT. In my example, it is 50% by 25% and the answer comes to 2 times. And the answer comes to 2 times. Very good, very good. चलो 2 times का आंसर भी आ गया है। Yes. And now friends, <clears throat> ध्यान दीजिए सब लोग कि यहां पर जो आपका डीएफएल है वो 2 टाइम्स आ रहा है। ओके, अब ये क्यों हुआ सर, ये क्यों हुआ? क्योंकि जब आप ईबीआईटी को बढ़ाए थे 25% से, आपका ई, जो इंटरेस्ट कॉस्ट था ना, वो सेम था मेरे दोस्तों। आपका इंटरेस्ट कॉस्ट नहीं चेंज होता है, आपका इंटरेस्ट कॉस्ट सेम रहता है, उसकी वजह से रिजल्टेंट नीचे जो आंसर है वो चेंज हो गया। यस, इसका मतलब जैसे इधर फिक्स कॉस्ट की वजह से हुआ था वैसे इधर इंटरेस्ट की वजह से हुआ है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर इंटरेस्ट की वजह से हो रहा है तो इंटरेस्ट का इंपैक्ट मेजर करना होगा। Second formula will be interest का इंपैक्ट मेजर कर लो, इंटरेस्ट के पहले ईबीआईटी और इंटरेस्ट के बाद EBT. Formula will be EBIT by EBT. Formula will be, यहां पर दूसरा फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं, और DFL is equal to interest के पहले ईबीआईटी एंड इंटरेस्ट के बाद EBT. Your formula is EBIT by EBT. बढ़िया है दोस्तों, आपके डीएफएल के दो फॉर्मूलेज कवर हो गए, percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT and EBIT by EBT. तो आपको याद ही है दोस्तों, वैसे तो ये जो सेकंड वाले फॉर्मूलेज लिखे हैं नीचे दोनों तरफ, ये दोनों भी फॉर्मूलेज जो है ये सिंगुलर डेटा के लिए यूज होता है, बट बिटवीन टू डेटा अगर रहेगा तो ऊपर वाला फॉर्मूला यूज होता है। यस, तो ये आपके लेवरेजेस के फॉर्मूलेज हो गए। फटाफट फटाफट जुड़ जाइए, काफी लोग यहाँ पर शायद नोटिफिकेशन यूट्यूब ने दिया ही नहीं है, जुड़ नहीं पाए आज, कोई बात नहीं, बट आप जुड़ जाइए तो जबरदस्त मजा आएगा आज के सेशन में, तो अनदर लेवल का मजा आएगा बिकॉज हम लोग क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे लेवरेज के भी। यस गाइस, चलिए तो यहां पर <clears throat> आपका जो डीएफएल है इसका सेकंड फॉर्मूला भी आ चुका है। आपका डीएफएल का फर्स्ट फॉर्मूला है, आपका डीएफएल का सेकंड फॉर्मूला भी आ चुका है। अब बात करते हैं दोस्तों कंबाइंड लेवरेज के बारे में। तो combined leverage will combine this two parts, it will combine this two parts. If it is combining this two parts my dear friends, तो सबसे पहले आएगा सेल्स। सेल्स बढ़ रहा है दस परसेंट से और उसकी वजह से डायरेक्टली ईपीएस देख लो आप, ईपीएस बढ़ रहा है पचास परसेंट से। कितने टाइम्स का फायदा हुआ, कितने टाइम्स का फायदा हुआ? फाइव टाइम्स का फायदा हुआ है। तो वो आंसर निकालना है फाइव टाइम्स का। डीसीएल आपका फाइव टाइम्स है, उसके लिए मुझे करना पड़ेगा percentage change in EPS divided by percentage change in sales. तो मेरा फॉर्मूला क्या बनेगा दोस्तों? यस बताइए, मेरा फॉर्मूला बनेगा DCL is equal to percentage change in EPS divided by percentage change in sales. आपका ईपीएस का परसेंटेज चेंज पचास है, आपका सेल्स का परसेंटेज चेंज सिर्फ दस था, तो आपका आंसर आएगा फाइव टाइम्स। आपका आंसर कितना आएगा? फाइव टाइम्स का आंसर आएगा my dear friends. Yes, five times DCL. ये क्यों हुआ सर? ये हुआ बिकॉज ऑफ दोनों आइटम। यहां पे जो दो आइटम्स दिए थे ना, ये दोनों आइटम की वजह से, जिनको आपने राइट क्लिक किया है, टिक मार्क किया और ग्रीन से भी शेड किया है, इंटरेस्ट और वहां पर है फिक्स कॉस्ट, वहां का फिक्स कॉस्ट यहां का इंटरेस्ट, वहां का फिक्स कॉस्ट यहां का इंटरेस्ट, ये इसकी वजह से ऐसा हो रहा है क्योंकि वो दोनों भी क्या हो रहे हैं दोस्तों, वो दोनों भी जो सेम थे, मतलब जब नंबर्स बढ़ रहे थे तो इनके नंबर नहीं बढ़े। तो गाइस इन दोनों के पहले और इन दोनों के बाद के नंबर को कंपेयर करना पड़ेगा। Yes, my next formula will be, इन दोनों के पहले मुझे कंट्रीब्यूशन नजर आ रहा है, इन दोनों के बाद मुझे ईबीटी नजर आ रहा है, तो मेरा formula will be contribution by EBT. Yes, तो मेरा नेक्स्ट फॉर्मूला डीसीएल का, दोनों के पहले कंट्रीब्यूशन, दोनों के बाद EBT, and my formula is contribution by EBT. आप एग्जाम में कंट्रीब्यूशन पूरा लिखोगे, ईबीटी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम, बट कंट्रीब्यूशन आपको पूरा लिखना होगा, ठीक है। तो इसकी वजह से ऐसा हुआ है। और एक फॉर्मूला यहां पर बन सकता है डीसीएल का, डीसीएल इज इक्वल टू, हमने बोला भी था लास्ट सेशन में, DOL into DFL, DOL into DFL, yes will give you DCL. बढ़िया है दोस्तों, सही है एकदम। तो यहां पर आपका आंसर आ चुका है। डीसीएल के तीनों फॉर्मूलेज आपके पास रेडी हो चुके हैं। Percentage change in EPS by percentage change in sales ready है, कंट्रीब्यूशन बाय ईबीटी रेडी है, और डीओएल इंटू डीएफएल भी रेडी है। तो तीन फॉर्मूले थे दोस्तों डीसीएल के। वेरी गुड। तो चलिए यहां पर टोटल कुल मिलाकर डीसीएल के तीन फॉर्मूलेज हुए, डीएफएल के दो और ऑपरेटिंग लेवरेज के दो, तो कुल मिलाकर दो प्लस दो चार और ये तीन, सात फॉर्मूलेज हमने कवर कर लिए लेवरेज के। अब इसी के बेसिस पर आपको कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने मेरे साथ आज के सेशन में, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने मेरे साथ, मजा आ जाएगा, ठीक है। मेरा बुक का सॉफ्ट कॉपी जो है मेरे Telegram चैनल पर है, मेरे बुक का सॉफ्ट कॉपी मेरे Telegram चैनल पे जरूर जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, ताकि आप लोग जो है इस बुक के साथ रेडी रहोगे मेरे, मेरी बैच पढ़ने के लिए। चलिए, आपको मैंने एक होमवर्क दिया था, अगर आपको याद होगा तो क्वेश्चन नंबर फोर आपका होमवर्क था, और यहां पर सेल्स से लेकर नेट इनकम तक का पूरा इंफॉर्मेशन रेडी है, और आपको operating leverage, financial leverage and combined leverage पूछा था। ये देखिए, ये डेटा आपके सामने रेडी है। Sales variable cost five lakh sixty, sales से nine lakh sixty, revenue before fix cost क्या होता है भाई? रेवेन्यू बिफोर फिक्स कॉस्ट मतलब दोस्तों contribution. Revenue before fix cost मतलब कंट्रीब्यूशन हुआ, क्योंकि उसके बाद फिक्स कॉस्ट लेस होकर प्रॉफिट आने वाला है, ईबीआईटी। यस, तो ऐसे सिनेरियो में ये आपका फिक्स कॉस्ट लेस किया, वन लाख सिक्सटी आपका ईबीआईटी आ गया। तो for us this four lakh is contribution and this one lakh sixty is EBIT. ये कोई टाइपिंग एरर नहीं है भाई, क्वेश्चन ही ऐसा आया था। यस, अब इसके बाद आगे इंटरेस्ट माइनस किया, ईबीटी आया, टैक्स माइनस किया, एनआई आ गया। सर बढ़िया है सर, मगर हमको तो ईपीएस तक की जानकारी चाहिए सर। हमारे दो तीनों लेवरेजेस निकालने के लिए सर हमें ईपीएस तक की जानकारी चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, आपको ईपीएस तक की जानकारी की जरूरत नहीं लगेगी, आपको बस एनआई तक, ईबीटी भी रहा तो भी चलता था, बट टैक्स दिया है तो ईएटी, एनआई तक की इंफॉर्मेशन आपके पास रेडी है। ओके, तो आपको निकालना है ऑपरेटिंग लेवरेज। आपका ऑपरेटिंग लेवरेज का फॉर्मूला क्या रहेगा?
बताइए दोस्तों, आपका क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर यहां पर हम सॉल्व कर रहे हैं, जो कि मेरे मेन बुक के पेज नंबर नाइनटीन पर है। यस, सबसे पहला पार्ट दोस्तों, सबसे पहला पार्ट ध्यान दीजिए इधर सब लोग। सबसे पहला पार्ट आएगा DOL is equal to fix cost के पहले आता है कंट्रीब्यूशन, फिक्स कॉस्ट के बाद आता है EBIT, contribution divided by EBIT. Yes my dear friends, so revenue before fix cost जो है वो आपका कंट्रीब्यूशन है, और आपका वन लाख सिक्सटी जिसके आगे कुछ नहीं बोला है वो आपका प्रॉफिट है, ईबीआईटी है, जो ऑब्वियसली फिक्स कॉस्ट के बाद दिख रहा है आपको। तो चलिए देखते हैं क्या नंबर्स है आपके। आपका कंट्रीब्यूशन का नंबर है फोर लाख, आपका ईबीआईटी का नंबर है वन लाख सिक्सटी, तो four divided by one point six, four lakh divided by one lakh sixty. Your answer comes to how much? My dear friends, what is your answer? चलो जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट बताइए। 2.5 times, all of you. What is the meaning of 2.5 times का answer? Every 1% change in sales will change my profit EBIT by 2.5%. Yes, तो ऐसे ही कंपनी का अगर प्रॉफिट जो है दस परसेंट से बढ़ जाए, सॉरी सेल्स जो है दस परसेंट से बढ़ जाए, तो प्रॉफिट पच्चीस परसेंट से बढ़ जाएगा। यस, इंटरप्रिटेशंस भी क्लियर हो रहे हैं, आंसर के डेरिवेशंस, लॉजिक सब कुछ क्लियर हो रहा है। Very good guys, very good. चलिए, तो ये आपका डीओएल का आंसर आ गया। अब डीएफएल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सर? फिक्स कॉस्ट के पहले, फिक्स कॉस्ट के बाद ऑपरेटिंग के लिए था, तो फाइनेंशियल के लिए इंटरेस्ट के पहले और इंटरेस्ट के बाद रहेगा दोस्तों। तो यहां पर आएगा इंटरेस्ट के पहले ईबीआईटी और इंटरेस्ट के बाद EBT. Yes my dear friends, तो फिर ऐसे केस में आपका आंसर आएगा one lakh sixty thousand divided by, आप अगर आपका ईबीटी देखोगे तो आपका ईबीटी है वन लाख रुपीज, तो फिर वन लाख, और आपका आंसर विदाउट कैल्सी वन पॉइंट सिक्स टाइम्स आएगा। वन पॉइंट सिक्स टाइम्स आपका आंसर आ रहा है दोस्तों। What is the interpretation of one point six times? Every one percent change in EBIT will change my last income, that is EPS, by one point six percent. Yes, तो ऐसे केस में अगर ईबीआईटी दस परसेंट से इंक्रीज हो जाए तो ईपीएस सोलह परसेंट, सिक्सटीन परसेंट से इंक्रीज होगा। Yes my dear friends, very good, चलो बढ़िया है, good. Now DCL is equal to DOL into DFL.
डीओएल आपका 2.5 है, डीएफएल आपका 1.6 है। 2.5 इंटू 1.6 अगर मैं करूं तो मेरा आंसर 4 टाइम्स आता है दोस्तों। मेरा आंसर कितना आता है? 4 टाइम्स आंसर आता है डीसीएल का। Yes, what is the meaning of 4 times answer sir? Every 1% change in sales will change my last available income EPS by 4%. तो अगर ऐसे केस में अगर सेल्स 10% से बढ़ जाए तो, तो ईपीएस सर 40% से बढ़ जाएगा सर। वेरी गुड। तो यही इंटरप्रिटेशन से, यही लॉजिक से दोस्तों जो हमने बात किए थे। तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 4, पेज नंबर 19। ये मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया था, हम होमवर्क भी ऐसे ही चेक करते रहेंगे अच्छे से। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने बोला था आपको यहां पर होमवर्क ज्यादा मिलेंगे, तो आज से होमवर्क बढ़ जाएंगे। प्लीज आप भी जुड़ जाइए और बढ़ जाइए आगे। अगर आपने अब तक मेरा soft copy of notes download नहीं किया रहेगा तो Telegram चैनल पे जाइए और तुरंत डाउनलोड कीजिए। यस माय डियर फ्रेंड्स, ताकि आपके पास नोट्स रहे। नोट्स जब तक आपको फिजिकल कॉपी डिलीवर होती रहेगी इंडिया भर में, पैन इंडिया लेवल पर, तब तक वेट नहीं कर सकते। ऑब्वियसली आपको क्या करना होगा, उससे पहले आपकी शुरुआत करनी होगी आंसर्स की, प्रिपरेशंस की, हर चीज की। <clears throat> यस, यहां पे लिखा है, देखो दोस्तों मेरे पीछे लिखा है, आप अगर पढ़ सकते हो तो, there is nothing impossible to they who will try. भाई साहब अलेक्जेंडर द ग्रेट ने बोला है कि जो ट्राई करते हैं उनके लिए कोई चीज इम्पॉसिबल नहीं है। और आपको अगर ट्राई करना है तो ऑब्वियसली आपको मेरे साथ जुड़ जाना चाहिए ये जर्नी में, और इसलिए नोट्स बहुत जरूरी है। यस, तो आपने अब तक अगर एडमिशन नहीं लिया रहेगा तो तुरंत आपके एडमिशंस भी बुक कर लीजिए ताकि आपको नोट्स जल्द से जल्द मिल जाए। वेट ही किस बात का करना है, अगर आपको स्कोर करना ही है तो लेट मत कीजिए भाई, वेट करते रहोगे तो लेट हो जाओगे। इसलिए आगे बढ़ना है तो बस जुड़ जाइए जर्नी में, जो जर्नी आपको पूरा का पूरा रेगुलर नोट सॉल्व करवाएगी 60 आवर्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये था आपका क्वेश्चन नंबर 4 जो मैंने आपको बोला था आपको सॉल्व करना था होमवर्क के तौर पे। क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये हम लोग साथ में सॉल्व कर लेंगे अभी तुरंत। क्या बोल रहा है ये question number 5? A firm has total sales of 10 lakhs, variable cost of 7 lakhs, fixed cost of 2 lakh. अरे बाप रे, सब कुछ तो दे रखा है, ईबीआईटी आ जाएगा। Yes, debt of company is 5 lakh at 10% rate of interest. Interest मिल गया, ईबीटी में से इंटरेस्ट माइनस करके, ईबीआईटी में से इंटरेस्ट माइनस करके ईबीटी तक पहुंच गए। What is the operating leverage, financial leverage, combined leverage, तीनों लेवरेज पूछा है। चलो वो निकाल लेते हैं, फिर सेकंड पार्ट पर जाते हैं, फिर सेकंड पार्ट पे जाते हैं, पहले ये निकाल लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 5, पेज नंबर 19 पे क्वेश्चन नंबर 5।
यहां पर सबसे पहले आपको इनकम स्टेटमेंट बनाना होगा, जो स्टेटमेंट से हमको समझेगा कि आगे नंबर्स कैसे कैसे आ रहे हैं। तो राइट देयर इनकम स्टेटमेंट। सर ये इनकम स्टेटमेंट क्या होता है सर? जो हम अभी तक पढ़ रहे हैं वो सब इनकम स्टेटमेंट ही है जो सेल्स से शुरू होता है। पर्टिकुलर रुपीस, शुरुआत होगी सेल्स, माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट, मिलेगा आपको कंट्रीब्यूशन, माइनस करेंगे आप फिक्स कॉस्ट, मिलेगा आपको ईबीआईटी, माइनस करोगे आप इंटरेस्ट। ऑब्वियसली आपका इंटरेस्ट जो है वो डिपेंड करता है आपके डेट और रेट ऑफ इंटरेस्ट पर, और फाइनली आपको मिल जाता है आपका ईबीटी। बढ़िया है सर। चलिए तो यहां पर आपका जो सेल्स है वो 10 लाख है, वेरिएबल कॉस्ट 7 लाख है, फिक्स कॉस्ट 2 लाख है, 5 लाख के डेट पर 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तो चलिए दोस्तों ये पूरे इंफॉर्मेशन के साथ हम लोग ऑब्वियसली इजीली हमारा इनकम स्टेटमेंट कंप्लीट कर सकते हैं। सेल्स ले लेंगे 10 लाख, माइनस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट 7 लाख, आपको आपका कंट्रीब्यूशन मिल गया 3 लाख, आपका फिक्स कॉस्ट है 2 लाख, ईबीआईटी आपका 1 लाख आएगा। 5 लाख के डेट पर 10% के अनुसार 50,000 का interest and remaining 50,000 will be EBT. Remaining 50,000 will be EBT my dear friends. Yes, बढ़िया है, चलो सही है दोस्तों। तो यहां तक तो आप पहुंच ही गए हो। इस पार्ट को क्या बुलाते हैं? अरे बोलिए, इस पार्ट को बुलाते हैं इनकम स्टेटमेंट। और इस इनकम स्टेटमेंट के बलबूते हम सॉल्व कर लेंगे तीनों लेवरेजेस। तो एक काम करते हैं, ये तीनों लेवरेज का यहां से फॉर्मूला तो उठा लेते हैं। DOL is equal to contribution by EBIT. Contribution is 3 lakh, EBIT is 1 lakh. Your answer is 3 times. Yes, आपका आंसर आता है 3 times. Second will be आपका financial leverage, EBIT by EBT. आप सबको फॉर्मूला याद है।
तो आपका ईबीआईटी जो है तो एक लाख ही है और आपका ईबीटी जो है वो पचास हजार है। इससे जो आंसर आ रहा है वो टू टाइम्स आ रहा है। और जो कंबाइंड लेवरेज होता है वो उन दोनों को मल्टीप्लाई कर कर आपका फाइनल आंसर आता है। तो आपका कंबाइंड लेवरेज का आंसर थ्री इंटू टू कर कर आ जाएगा सिक्स टाइम्स। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आ जाए तो काफी लोग ऐसे खुश हो जाते हैं, बोलते बढ़िया है, एक नंबर, उमदा सा क्वेश्चन, बढ़िया सा क्वेश्चन, क्या लल्लू पेपर था मेरा, तो आधे घंटे पहले हो गया। यस बेटा, तेरा आधे घंटे पहले कैसे नहीं होगा, क्योंकि तूने तो एक ही पार्ट सॉल्व किया है। एक्साइटमेंट में तूने इधर तक सॉल्व किया और क्वेश्चन इजी है, इजी इजी बोल के तो आगे अगला पार्ट पड़ेगा ही नहीं क्या? अगला पार्ट है दोस्तों जिसके लिए और मार्क्स भी होते हैं। तो अगर ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो कंप्लीट कीजिएगा दोनों पार्ट, ठीक है। क्या लिखा है? If the firm wants to double its EBIT, if the firm wants to double its EBIT, how much of a rise in sale would be needed on percentage basis? अगर फर्म को अपना ईबीआईटी डबल करना है तो फर्म ने अपना सेल्स जो है वो कितने परसेंट से बढ़ाना चाहिए, अपना सेल्स कितने परसेंट से बढ़ाना चाहिए। तो ऐसे केस में क्या करेंगे दोस्तों, व्हाट वी विल डू, बताइए। Firm wants to double its EBIT बोल रहे वो लोग, डबल इट्स ईबीआईटी मतलब can you tell me percentage change in EBIT कितना होगा? Yes, percentage change in EBIT will be hundred percent. Double करना है भाई, किसी नंबर को डबल करना है तो हंड्रेड परसेंट से चेंज करना पड़ेगा उसको। बिल्कुल सही है सर। तो इसका मतलब डबल करने के लिए ईबीआईटी को हंड्रेड परसेंट से बढ़ाना होगा। How much of the percentage rise would be there in sales? EBIT और सेल्स अगर बोल रहे हैं ये लोग, ईबीआईटी और सेल्स बोल रहे हैं ये लोग, इसका मतलब ये कौन से पार्ट से डील कर रहे हैं? सर ईबीआईटी और सेल्स मतलब ये लोग ऑपरेटिंग पार्ट से डील कर रहे हैं। अगर ये ऑपरेटिंग पार्ट से डील कर रहे हैं तेरे, तो तेरे पास तेरा ऑपरेटिंग लेवरेज रेडी है थ्री टाइम्स का। यस सर, तो फिर सीधा सीधा ये यूज कर थ्री टाइम्स और डायरेक्टली आंसर निकाल ले। कैसे आएगा सर? परसेंटेज चेंज वाले फॉर्मूले से आएगा। Percentage change in EBIT by percentage change in sales is equal to DOL. लिखते फिर समझते क्या बोला देखिए, if firm wants to double its EBIT, if firm wants to double its EBIT, <clears throat> if firm wants to double its EBIT, comma, percentage change in EBIT will be 100%। अगर डबल ही करना है तो 100% से चेंज हो जाएगा, बिल्कुल सही है सर, 100% से चेंज हो जाएगा। तो ऐसे केस में DOL is equal to percentage change in EBIT by percentage change in sales हो जाएगा। सो डीओएल आपको कितना निकाला है आपने, 3 times, 3 is equal to 100 divided by percentage change in sales, therefore percentage change in sales is equal to 100 by 3, which is nothing but 33 one third percent, will be nothing but 33 one third percent. Yes my dear friends, तो आपका सेल्स जो है वो बढ़ना चाहिए 33 वन थर्ड परसेंट से, तो आपका ईबीआईटी जो है वो डबल हो जाएगा। Yes sir, can we solve it like ये इनकम स्टेटमेंट यहां पर इसमें इसको डबल करके सॉल्व कर सकते हैं क्या सर? अगर लाख को अगर 2 लाख कर दिया सर तो फिक्स कॉस्ट तो सेम ही रहता है, तो 2 लाख प्लस 2 लाख 4 लाख हो जाएगा सर ऊपर, और 4 लाख एक बार ऊपर हो गया तो हमें पता है सर कि ये 70% वेरिएबल कॉस्ट है, तो contribution as a percentage of sales जो है वो 30% है सर। तो अगर सर सीधा सीधा 4 लाख को डिवाइडेड बाय 30% करेंगे सर तो 13,33,333 आता है सर, तो हम डायरेक्टली सेल्स निकाल पाएंगे सर। कंट्रीब्यूशन का अमाउंट 4 लाख था सर अभी के रिवर्स वर्किंग में, और 4 लाख को डिवाइडेड बाय 30% करेंगे तो आंसर डायरेक्टली 13,33,333 आएगा। बिल्कुल सही है बच्चा लोग, ऐसा भी सॉल्व कर सकते हो आप। और उस केस में आपका न्यू सेल thirty three lakh thirty three thousand three, thirteen lakh thirty three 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 है एंड ओल्ड सेल आपका जो है वो 10 लाख है, डिफरेंस जो है वो 3,33,000 का है, डिवाइडेड बाय 10 लाख इंटू 100 करेंगे तो 33.33% ही आता है आंसर। अगर इसको डबल कर कर रिवर्स सॉल्व करेंगे और उसका परसेंटेज चेंज निकालेंगे तो भी चलेगा, डायरेक्टली शॉर्टकट मेथड इससे भी करेंगे तो भी चलेगा। Whatever is convenient to you follow that, that's it, that's more important. जो आपको कंफर्टेबल है वही फॉलो करो, जो आपको कंफर्टेबल नहीं है वो फॉलो नहीं करना है। ओके, हमारे पास दोनों रास्ते, परसेंटेज चेंज वाला भी रास्ता है और डायरेक्टली इनकम स्टेटमेंट से रिवर्स कैलकुलेशन करने का भी रास्ता है। आप जिससे ज्यादा कंफर्टेबल रहेंगे वो फॉलो करो। यस, तो यहां पर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर आ गया है। अब क्या करेंगे सर, फिफ्थ के बाद हम कहां जाएंगे सर?
आगे बढ़ने के पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल देता हूं मैं आपको, क्योंकि आपका यहाँ पर स्टडी सेशंस चल रहे हैं, क्योंकि आप लोग एवरी डे यहाँ पर बैठे हो और आपको पढ़ाई करना है, आपका टारगेट है कमिंग एग्जाम, तो डेफिनेटली आपको मैं बोलता हूँ there is something which is very very important for us in our life and that is for our stress bursting yoga. Yoga से ही होगा बोलते हैं। एंड यहां पर एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी हम सबके पास, हम सबके पास एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर जो है वो एक पर्सन है, his name is Saurabh Bothra. He is conducting 21 days free yoga session, my dear friends. Yes, 21 days free yoga session. And यहाँ पर अगर उनके योगा सेशंस को आपको ज्वाइन करना है ना, तो आप सीधा सीधा विनोद रेड्डी चैनल पे जाइए Telegram के, विनोद रेड्डी चैनल पे जाइए Telegram के, और वहां जाने के बाद आपको डायरेक्टली सौरभ बोथरा का एक पिन किया हुआ मैसेज मिलेगा, पिन किया हुआ मैसेज मिलेगा आपको सौरभ बोथरा का। प्लीज जाइए एक बार आप, मैं बोल रहा हूँ विनोद रेड्डी, सीए विनोद रेड्डी Telegram चैनल पे जाइए, वहां पर आपको एक, it's not pinned actually but latest message वही है, तो वो मैसेज पे जाइए और वो मैसेज पर जब आप जाते हो तो वो मैसेज पे, ये देखिए मैंने अभी जस्ट ये किया है, तो ये मैसेज पर आपको करना क्या है, आपको ये मैसेज पर फ्री रजिस्ट्रेशन करना है खुद का योगा के लिए। 21 days yoga session my dear friends by world record holder. I am not joking, he is a world record holder Saurabh Bothra. इतने साथ इंडिया भर के सभी लोगों को उन्होंने योगा करवाया है कि आपको यकीन नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, विनोद रेड्डी Telegram चैनल पे पहले जाकर खुद को सब्सक्राइब करना है और वहां से सौरभ बोत-, बोथरा जो है इनके योगा सेशन को भी सब्सक्राइब करना है। It will hardly take 30 seconds, but मैं चाहता हूं दोस्तों कि आप तुरंत ये करें, तुरंत ये करें, क्योंकि दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अभी का ये जो फेज चल रहा है, इस फेज में आपको मेंटली यहाँ पर जितना पावरफुल बना सकता है योगा, वो और कोई नहीं बना सकता है। It is connecting with your inner self, and इसी वजह से हम सब टीचर लोग भी इस सेशंस में रहने वाले, जो योगा का सेशन सचिन बोथरा, सौरभ बोथरा का होगा, उस सेशन में हम लोग भी रहने वाले, तो आप लोग भी रहिए, हम लोग सब मिलकर ये सेशन अटेंड करेंगे हमारे खुद के भले के लिए ये। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो, आ, सेशन होगा ये 21 डेज पूरा फ्री होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना है। तो आप मैं समझ सकते हैं कि मैं अनाउंस कर रहा हूँ, आपके लिए कर रहा हूँ। ऑब्वियसली सामने वाले पर्सन को आपका एक रुपया भी नहीं चाहिए फीस के लिए। 21 days it will change your habit and you will be having a very good habit of yoga. He will be teaching you various types of asanas and obviously वो आप बाद में कंटिन्यू कर सकते हो आपका आपके खुद के बलबूते पर। So I insist all of you, all of you to go to Vinod Reddy Telegram channel and तुरंत तुरंत आप क्या करोगे, आप खुद को एनरोल कर लोगे उधर, ठीक है। विदाउट फेल आपको एनरोल करना है because it's very important for us. Yes, चलिए आगे बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन पार्ट वन आप सॉल्व कर सकते हो, ये तो इतना आसान है। क्या लिखा है यहां पर? Sales <coughs> fifty thousand rupees, sixty percent is variable cost. चलो यहां पर ही सॉल्व कर रहा हूं मैं। आपका सेल्स है फिफ्टी थाउजेंड, ये आपका सेल्स है, माइनस करोगे आप वेरिएबल कॉस्ट, और आपका वेरिएबल कॉस्ट जो है वो सिक्सटी परसेंट है, विच इज थर्टी थाउजेंड। बचा हुआ twenty thousand will be your contribution, and minus करेंगे फिक्स कॉस्ट ट्वेल्व थाउजेंड, तो ऑब्वियसली एट थाउजेंड जो बचेगा that will be your EBIT, that will be your EBIT. Yes, Shivam Patel क्या बोल रहे हैं? सर सेल्स तो ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट भी चेंज होगा, मैं इनकम स्टेटमेंट नहीं बना पाया। सेल्स तो ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट भी चेंज होगा, मैं इनकम स्टेटमेंट नहीं बना पाया। शायद he is talking about the previous question. Reverse working के बारे में बात कर रहे हो क्या आप शिवम पटेल? हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव रिवर्स वर्किंग की बात कर रहे हो। चलो मैं वो भी करवा के दे देता हूँ आपको। ये देखिए, अगर मैं पिछले क्वेश्चन में जाऊं तो ये देखो यहां पर <clears throat> if EBIT is doubled solve करूं तो इस ईबीआईटी को मैं टू लाख लूंगा, फिक्स कॉस्ट को टू लाख लेंगे शिवम, रिवर्स जा रहे हैं हम लोग, तो ऑब्वियसली ये कंट्रीब्यूशन जो है ये फोर लाख बन जाएगा। इफ कंट्रीब्यूशन फोर लाख बन रहा है और वो आपके सेल्स का थर्टी परसेंट है, अगर फोर लाख थर्टी परसेंट है तो सौ परसेंट सेल कितना, तो उसके लिए मुझे यहां पर बोलना पड़ेगा four lakh divided by thirty percent and मेरा आंसर आएगा thirteen lakh thirty three thousand three three three. और ऑब्वियसली ये जो मेरा सेल्स है ये कितने परसेंट से इंक्रीज हुआ है मुझे वो निकालना है, तो थर्टी थ्री परसेंट से इंक्रीज हुआ है। Yes, it will be reverse working and obviously you can take that balancing figure. Nine lakh thirty three thousand three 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 can be your balancing figure. Reverse working से हमने सेल्स निकाल लिया, हमारा सेल्स आ गया thirteen lakh thirty three thousand three three three.
वेरिएबल कॉस्ट आप वेरीफाई कर सकते हो, 13.33 इंटू 70% करके देख लो। यस, 9.3333 आता है, 12 लैक्स नहीं आता बेटा। और अगर आपका सेल्स 10 लाख का 33.13 लाख 33,000 हो रहा है, therefore percentage change in sales will be, और करके लिख रहा हूं मैं, 13.33 lakhs minus 10 lakhs divided by original sales 10 lakhs into 100, again it comes to 33 one third percent. Yes, इस तरीके से आंसर निकलता है आपका। ग्रेट। तो अब आगे बढ़ते हैं और यहां पर क्वेश्चन नंबर 7 का जो फर्स्ट पार्ट है वो हमारा ईबीआईटी तक का सॉल्व हो गया। उन्होंने बोला ऑपरेटिंग लेवरेज निकालो, तो आप सबको पता है डीओएल का फॉर्मूला है कंट्रीब्यूशन बाय ईबीआईटी। आपका कंट्रीब्यूशन का नंबर है 20,000, आपका ईबीआईटी का नंबर है 8,000, 20,000 बाय 8,000, आपका आंसर आता है 2.5 टाइम्स। 2.5 टाइम्स आपका आंसर आ गया दोस्तों। वंडरफुल वंडरफुल वेरी गुड, बढ़िया है। सेकंड पार्ट पे आते हैं, अभी फाइनेंशियल लेवरेज पे आते हैं। फाइंड फाइनेंशियल लेवरेज बोल रहे भाई, फाइनेंशियल लेवरेज का फॉर्मूला है ईबीआईटी बाय ईबीटी, ठीक है सर। नेटवर्थ दिया है 25 lakh, debt to equity ratio 3:1 दिया है। इसका मतलब अगर तुम्हारा इक्विटी 1 है तो उसका 3 गुना ज्यादा डेट रहेगा। यस सर। इंटरेस्ट रेट आपको 12% बोला है और आपको बोला है operating profit 20 lakh rupees. Operating profit is nothing but, हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं इधर लिख रहा हूं ईबीआईटी। हमारा ईबीआईटी दिया है 20 लाख रुपीस। यस सर, बढ़िया है। तो गाइज अब ऐसे केस में आपका फाइनेंशियल लेवरेज निकालने के लिए आपको सबसे पहले ईबीआईटी से ईबीटी तक पहुंचना पड़ेगा और आपका आंसर आ जाएगा। ईबीआईटी से ईबीटी तक पहुंचने के लिए माइनस इंटरेस्ट करना होगा, इंटरेस्ट का रेट भी दिया है बट डेट का अमाउंट नहीं दिया है। डेट का अमाउंट कैसे निकाला जाएगा सर? ये नेटवर्थ दिया है सर, और नेटवर्थ को अगर मैं इक्विटी मान लूं, बिकॉज नेटवर्थ मतलब क्या दोस्तों, ये आपका बैलेंस शीट है, तो ये आपका नेटवर्थ होता है, यहां पर आपका नेटवर्थ होता है, यहां पर नेटवर्थ होता है मतलब क्या होता है सर, यहां पर आपका शेयर कैपिटल होता है reserves and surplus होता है। मतलब ये आपका वो नेटवर्थ हो गया ना, share capital plus reserves and surplus is your net worth. तो गाइज उसी का दूसरा नाम बन जाता है equity. Net worth is nothing but equity because share capital plus reserves and surplus is also equity. तो हम क्या बोलेंगे कि अगर नेटवर्थ ही इक्विटी है तो इक्विटी का अमाउंट 25 लाख है, अगर नेटवर्थ ही इक्विटी है तो इक्विटी का अमाउंट 25 लाख है, तो नेटवर्थ का अमाउंट 25 लाख है, इसलिए इक्विटी का अमाउंट भी 25 हो जाएगा। सो ऑब्वियसली 25 अगर इक्विटी है तो इंटू 3 कर कर डेट आ जाएगा 75 लाख। लिखते हैं यहां पर, if net worth is equal to share capital plus reserves and surplus, <clears throat> if नहीं, एक्चुअली इफ को कट कर दो, इफ क्या है एक्चुअली होता है वो, net worth is equal to share capital plus reserves and surplus, therefore net worth is equal to equity is equal to 25 lakhs. Net worth is equal to equity is equal to 25 lakhs. Therefore, using debt equity is equal to 3 is to 1. Therefore, debt is equal to 3 into 25 lakhs. Therefore, debt comes to 75 lakhs. Debt comes to 75 lakhs. अब अगर डेट ही आ गया 75 lakhs तो खेल ही खत्म हो गया। Net worth is equal to share capital plus reserves and surplus. Therefore, net worth is equal to equity, which is equal to 25 lakhs. Using debt to equity ratio 3 is to 1. Using debt to equity ratio 3 is to 1. Therefore, if equity is 1, 3 times is debt. So obviously 3 times of 25 lakh is debt, 75 lakhs. तो हम बोलेंगे therefore EBT is equal to EBIT minus interest. तो EBIT मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट 20 लाख माइनस 75 लाख पर 12%. 75 लाख पर 12% कितना होगा दोस्तों? 9 lakh. So obviously this will come to 11 lakh. Your EBT will come to 11 lakh rupees, my dear friends. EBT is coming to 11 lakh rupees, my dear friends. Yes. <clears throat> Doctor Arsalan, thank you so much. Okay, love from Kashmir, thank you, thank you boss. अब देखिए DFL is equal to formula is EBIT by EBT. So EBIT is 20 lakhs, EBT is 11 lakh. Your answer will be 20 divided by 11, which comes to 1.82 times. DFL comes to 1.82 times. Every one DFL comes to 1.82 times. ये आपका DFL का नंबर आ रहा है। यस, बढ़िया है। तो यहां पर हमने सेकंड पार्ट भी सॉल्व कर लिया। फाइनेंशियल पार्ट निकालना था, DFL निकालना था। फर्स्ट पार्ट में आपको ऑपरेटिंग पार्ट निकालना था, ऑपरेटिंग लेवरेज। ऑपरेटिंग लेवरेज का आंसर 2.5 टाइम्स आया। फाइनेंशियल लेवरेज निकालना था, फाइनेंशियल लेवरेज का आंसर 1.82 टाइम्स आया। वेरी गुड, चलिए बढ़िया है, आगे बढ़ते हैं। सो माय डियर फ्रेंड्स, आपका जो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे वो एट्थ क्वेश्चन रहेगा। एट्थ क्वेश्चन जो है ये सॉल्व करते हैं और ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग आएगा। क्वेश्चन नंबर 8, ऑपरेटिंग लेवरेज निकालो, फाइनेंशियल लेवरेज निकालो, कंबाइंड लेवरेज निकालो, अंडर सिचुएशन 1 भी निकाल लो एंड सिचुएशन 2 भी निकाल लो, फाइनेंशियल प्लान ए भी निकाल लो एंड बी भी निकाल लो। ये क्या होता है सिचुएशन 1, 2, फाइनेंशियल प्लान ए, बी, पता नहीं, क्वेश्चन पढ़ते हैं एक बार। यहां पर लिखा है installed capacity 4000 units, actual production and sales 75% of capacity, so 75% of 4000 comes to 3000 rupees units. Selling price per unit is 30, variable cost is 15 per unit. Situation 1 fixed cost, this fixed cost जो है ये इसके नीचे जाना चाहिए एक्चुअली, ये फिक्स कॉस्ट जो है ये वेरिएबल कॉस्ट के नीचे होना चाहिए था, कोई बात नहीं। फिक्स कॉस्ट, तो फिक्स कॉस्ट इज, uh, सिचुएशन 1 में 15,000, सिचुएशन 2 में 20,000। Okay, and financial plan A and B बोला है, यहां पर फाइनेंशियल प्लान ए में इक्विटी और डेट का टोटल 20,000 है। यस सर, तो दूसरे केस में भी डेट और इक्विटी का टोटल 20,000 ही है, बट सर डेट इक्विटी दोनों प्लान में अलग है। यस, और इसी वजह से क्या चेंज होगा दोस्तों, डेट इक्विटी चेंज होने की वजह से इंटरेस्ट अमाउंट चेंज होगा। अगर आप प्लान ए देखोगे तो प्लान ए में 10,000 into 20% comes to 2,000 का इंटरेस्ट, वेयर एज प्लान बी में 5,000 इंटू 20% करोगे तो 1,000 आएगा। इसका मतलब प्लान ए में इंटरेस्ट अलग है, प्लान बी में इंटरेस्ट अलग है। चलिए इसका समरी अगर मैं आपको बताऊं तो दो फिक्स कॉस्ट और दो इंटरेस्ट है, दो फिक्स कॉस्ट और दो इंटरेस्ट है। फिक्स कॉस्ट को इन्होंने सिचुएशन बुलाया है और इंटरेस्ट को इन्होंने प्लान ए प्लान बी बुलाया है। तो यहां पर मैं बोल रहा हूं सिचुएशन पहले, क्योंकि हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में भी पहले फिक्स कॉस्ट ही आता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पहले फिक्स कॉस्ट आता है, बाद में इंटरेस्ट आता है, इसलिए सिचुएशन पहले लिखा है 1, situation 2. Situation 1, your fixed cost is 15,000. Situation 2, your fixed cost is 20,000. So under this situation you have plan A, you have plan B. Here also 20,000, you have plan A and you have plan B. Plan A की अगर मैं बात करूं तो प्लान ए में मेरे पास डेट अमाउंट है 10,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट है 20%, तो 10,000 पे 20% कम्स टू 2,000। Yes sir. Plan B में मगर 5,000 का डेट है, इंटू 20% करेंगे तो 1,000 आता है। वापस प्लान ए आ गया तो 2,000 आएगा, 10,000 पे 20%, और प्लान बी आ गया है वापस से 1,000 आएगा, 5,000 पे 20%। तो ये आपका ओवरऑल आंसर का समरी है दोस्तों, ये आपके आंसर की समरी है। इसका मतलब हमको कितने आंसर्स निकालने हैं सर? 4 निकालने पड़ेंगे सर, इन 4 कॉलम निकालने पड़ेंगे और पर्टिकुलर्स एक अलग रहेगा, सीरियल नंबर भी एक अलग रहेगा। Serial number, particulars, situation 1 plan A plan B, situation 2 plan A plan B, ऐसे सॉल्व होगा आपका आंसर दोस्तों। यस, तो कभी भी याद रखिए सिचुएशन के अंडर प्लान आता है या प्लान के अंडर सिचुएशन आता है, कांट से। फिक्स कॉस्ट के अंडर इंटरेस्ट आता है ये बोल दीजिए, फिक्स कॉस्ट के अंदर इंटरेस्ट आता है ये बोल दीजिए। तो जो भी फिक्स कॉस्ट के ऑप्शन है वो पहले रखिए और जो भी इंटरेस्ट के ऑप्शन है वो बाद में रखिए, जैसे मैंने आपको इधर प्रेजेंट किया वैसे। रेहान बिल्कुल सही आंसर आया आपका सेकंड पार्ट का। अभी यहां पर आइए और यहां पर देखिए, आपको इस क्वेश्चन को मेरे साथ सॉल्व करना है। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 8, ये है आपका क्वेश्चन नंबर 8 पेज नंबर 20 पर, क्वेश्चन नंबर 8 पेज नंबर 20 पर। एंड गाइस यहां पर serial number, particulars, situation 1, situation 2, ऐसा प्रेजेंटेशन होगा। और यहां पर जब आप ये सॉल्व करोगे उसी के साथ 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 हम लोग क्या कर लेंगे, आपके लेवरेजेस भी निकाल लेंगे। तो यहां पर प्लान ए प्लान बी, यहां पर भी plan A and plan B आएगा। सो लेट्स स्टार्ट, मजा आएगा। Come on everyone.
तो आपके पास, सबके पास ये टाइप का फॉर्मेट रेडी होना चाहिए और इस फॉर्मेट के हिसाब से हम लोग सॉल्व करेंगे। Serial number A will be sales. बोलिए सेल्स कितना आएगा दोस्तों? कम ऑन एवरीवन, सेल्स कितना आएगा? सर एक काम कीजिए, सेल्स एट द रेट थर्टी ले लीजिएगा सर, एट द रेट थर्टी ले लीजिएगा सेल्स, ताकि जो हमारा आंसर है वो डायरेक्टली सामने आ जाए। So at the rate thirty per unit into क्या कर रहा हूं मैं, फोर थाउजेंड लूंगा या थ्री थाउजेंड? इंस्टॉल्ड कैपेसिटी लेना चाहिए या actual sales? Obviously you need to take actual sales. यहां पर जितने यूनिट्स अपन ने बेचे उसके हिसाब से सेल्स आएगा ना। यस, तो यहां पर होगा आपके यूनिट्स के हिसाब से सेल्स। आपका यूनिट से थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड इंटू थर्टी करेंगे आप लोग। ऑब्वियसली मुझे लगता है आंसर नाइन्टी थाउजेंड ही आने वाला है और वो सब जगह आएगा। बी पार्ट में हम बोलेंगे variable cost at the rate fifteen per unit, तो ऑब्वियसली इसका आधा हो जाएगा forty five thousand and remaining forty five thousand आ जाएगा आपका कंट्रीब्यूशन ए माइनस बी। तो अब ये सब जगह ही सेम आएगा, तो इसे बस कॉपी पेस्ट करना होगा और क्या है, आप लिखोगे ऑब्वियसली। सर ये आंसर अगर सब जगह ही सेम आ रहे तो फिर इतने कॉलम क्यों बनाए सर? इतने कॉलम इसलिए बनाए बिकॉज इसके आगे अब आंसर बदलेगा। यस देखिए अभी फोर्टी फाइव थाउजेंड बिल्कुल सही बोला आपने रेहान मुशर्रफ, बिल्कुल सही जा रहे हो। अब आएगा आपका फिक्स कॉस्ट। आपका फिक्स कॉस्ट सिचुएशन वन जहां लिखा है वहां आपका फिक्स कॉस्ट कितना आएगा, फिफ्टीन थाउजेंड आएगा सर। तो दोनों कॉलम में लिख दीजिएगा फिफ्टीन फिफ्टीन थाउजेंड। और सिचुएशन टू जहां है वहां दोनों कॉलम में ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड आएगा। यस सर। और फिर उसके बाद आपको मिलेगा आपका E B I T. F part में इसमें आप इंटरेस्ट माइनस कर दो, उसके लिए पहले इंटरेस्ट निकाल लो। ईबीटी के लिए आपको सी माइनस डी करना होगा। जी पार्ट में आपका ईबीटी आएगा। ईबीआईटी के लिए सी माइनस डी किया और ईबीटी आने वाला है नीचे। EBT is nothing but E minus F, E minus F everyone. तो ऐसे केस में आपका आंसर फर्स्ट सिनेरियो में थर्टी थर्टी थाउजेंड आएगा दोनों जगह, सेकेंड सिनेरियो में ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आएगा। यस, एंड इंटरेस्ट जो है वो फर्स्ट प्लान ए में कितना आएगा दोस्तों? देखिए प्लान ए में कितना निकाला आपने, टू थाउजेंड सर, प्लान बी में वन थाउजेंड सर, तो यहां पर आएगा टू थाउजेंड, ये आएगा वन थाउजेंड, फिर आएगा टू थाउजेंड, फिर आएगा वन थाउजेंड, और फिर ये मिल गया आपको आपका EBT twenty eight thousand, next case twenty nine thousand, फिर आएगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और फिर आएगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। यस, ये आ गए आपके ईबीटी के नंबर्स। दैट्स इट, इतना ही करना है। इसके बाद डायरेक्टली तीनों लेवरेजेस आ जाएंगे आपके पास। H I J DOL is equal to, can we say contribution C divided by EBIT E, देखो C divided by E, yes sir. उसके बाद DFL will be E divided by G, E is EBIT and G is EBT, so it will be E divided by G, and DCL is equal to H into I, H into I. चलिए सॉल्व कीजिए फटाफट फटाफट आंसर बताइए। तो यहां पर आएगा 45,000 divided by 30,000, 1.5, 1.5, 45,000 divided by 25,000 comes to 1.8, 1.8. DFL के लिए 30,000 divided by 28,000, 1.07. Second case it will be 30,000 divided by 29,000, it will be 1.03, 4 लिख सकते हो आप। उसके बाद next will be 25,000 divided by 23,000, that comes to 1.09, and lastly it will be 25,000 divided by 24,000, that comes to 1.04. Yes my dear friends, अब इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो 1.5 into 1.07 comes to 1.605, 1.5 into 1.034 it comes to 1.551. Rounding off difference आते हैं तो चिंता करने की जरूरत नहीं है, डेसिमल्स डिफरेंस रहेगा थोड़ा बहुत, it's okay. 1.8 into 1.09 comes to 1.962, And lastly 1.8 into 1.04, it comes to 1.872. Yes my dear friends, मेरे प्यारे दोस्तों, आपका आंसर आ चुका है तीनों लेवरेजेस का। आपका आंसर आ चुका है तीनों लेवरेजेस का माय डियर फ्रेंड्स। ब्रिलियंट। आपका एट्थ क्वेश्चन भी हो चुका है। यस, अब हम और आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले, उससे पहले एक कॉन्सेप्ट हमको डील करना होगा कि आपका जो डीओएल है, क्वेश्चन लिखिए मेरे साथ नोटबुक में। रहमान बोल रहे हैं, रेहान बोल रहे हैं, रेहान डीएफएल 1.07, 1.03, 1.09, 1.04, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है रेहान। चलिए अब एक क्वेश्चन लिखिए आपके नोटबुक में, वेदर द ऑपरेटिंग लेवरेज मतलब डीओएल बी हाई और लो प्रिफर्ड। आपका ऑपरेटिंग लेवरेज आपको कैसे चाहिए, हाई चाहिए या लो चाहिए? तो इसका सिंपल आंसर है दोस्तों, DOL should be low preferred. DOL should be low preferred. नीचे लिखेंगे बिकॉज अगर हमारा डीओएल जो है वो हाई हुआ तो क्या होगा, देखिए अभी, because if DOL is high तो क्या प्रॉब्लम है। डीओएल हाई होने से दोस्तों ज्यादा फिक्स कॉस्ट है, इसका मतलब आपका फिक्स कॉस्ट बहुत ज्यादा है, इसका मतलब, ठीक है सर। पॉइंट के बाद दो डिजिट ले सकते हैं ना सर? यस ऑब्वियसली, आपके आंसर्स में जब आप लेवरेजेस निकाल रहे हो पॉइंट के बाद आप दो डिजिट ले सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। If DOL is high what will happen? तो सर ये आपका नॉर्मल चार्ट होता है सेल्स का। देखिए बच्चा लोग, जीरो सेल्स है, यहां पर है आपका ब्रेक इवन पॉइंट और यहां पर है आपका actual sales. Actual sales and break even point के गैप को आप बुलाते हो margin of safety, MOS, margin of safety बुलाते हो आप इसको। क्या बुलाते हो? मार्जिन ऑफ सेफ्टी सर। अब जब आप बोलते हो कि आपका डीओएल हाई है, मतलब आपका फिक्स कॉस्ट ज्यादा है, कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी का डिफरेंस ज्यादा है ना, तभी तो डीओएल हाई हो रहा है। इसका मतलब फिक्स कॉस्ट बीच वाला नंबर बड़ा है, और अगर फिक्स कॉस्ट ज्यादा है तो ऑब्वियसली टोटल कॉस्ट बढ़ेगा।
फिक्स्ड कॉस्ट अगर आप अप रखोगे, ज्यादा रखोगे तो टोटल कॉस्ट अप रहेगा। टोटल कॉस्ट अगर अप जाएगा तो ब्रेक इवन पॉइंट भी तो ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। ब्रेक इवन पॉइंट अगर ऊपर शिफ्ट हो गया तो आपका नया break even point somewhere here आएगा, बीईपी न्यू ऊपर शिफ्ट होने के बाद। और अगर बीईपी न्यू इधर है तो आपका न्यू मार्जिन ऑफ सेफ्टी आप तो देख ही सकते हो क्या हुआ, घट गया। ब्रेक इवन पॉइंट ऊपर जाने की वजह से मार्जिन ऑफ सेफ्टी घट गया है। इसका मतलब रिस्क आपका ऑब्वियसली बढ़ गया है, रिस्क आपका ऑब्वियसली बढ़ गया है। यस माय डियर फ्रेंड्स, इसका मतलब बहुत सिंपल है, जब जब आपका डीओएल हाई होता है आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम होता है। डीओएल जब जब हाई होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम होता है, रिस्क बढ़ जाता है। इसका मतलब सर एक और फॉर्मूला बन सकता है डीओएल का। Yes, therefore DOL is equal to 1 upon margin of safety. Conceptual proof है ये, 1 upon margin of safety. Sir इसका ऐसा क्यों लिखा सर आपने? इनवर्स रिलेशनशिप की वजह से दोस्तों, आपके डीओएल बढ़ने के बाद आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी घट रहा है, दोनों इनवर्स रिलेशनशिप दिखा रहे हैं, इसका मतलब ही दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, इसलिए ऐसा होगा। 1 by MOS will give you DOL. Done sir, समझ गया। इसका मतलब डीओएल का एक और फॉर्मूला है क्या सर? यस, एक और फॉर्मूला है डीओएल का। तो एक काम कीजिए, मेन पेज पे आइए जहां पे हम लोग पहले से लिख रहे थे लेवरेजेस के बारे में, और वहां जाकर बाकायदा वहां जाकर आप ऑपरेटिंग लेवरेज में जाइए और वहां पे DOL is equal to 1 upon margin of safety लिखिए। Yes, 1 upon margin of safety is your DOL. Very good. तो डीओएल का एक और फॉर्मूला बन गया, वंडरफुल। अब एक और बात समझ गई सर, हमारा जो ऑपरेटिंग लेवरेज है वो कम होना चाहिए, क्योंकि ऑपरेटिंग लेवरेज जब जब ज्यादा होगा सर फिक्स कॉस्ट ज्यादा है, इसका मतलब फिक्स कॉस्ट ज्यादा है तो टोटल कॉस्ट अप ऊपर चला गया सर। ऊपर अगर टोटल कॉस्ट जाएगा तो ब्रेक इवन पॉइंट भी ऊपर शिफ्ट हो जाएगा sir. New break even point इधर आएगा जो सेल्स के नजदीक दिख रहा है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी पहले ज्यादा था, अब आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम हो गया है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी कम होना ये कंपनी के लिए अच्छा नहीं है, बिकॉज रिस्क बढ़ जाता है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी जब जब कम होता है तेरा रिस्क बढ़ जाता है, इसलिए कभी भी डीओएल शुड बी लो। कितना low sir? Such that there should be sufficient margin of safety. इतना लो रख कि तेरा मार्जिन ऑफ सेफ्टी सफिशिएंट रहे, मतलब अच्छा खासा मार्जिन ऑफ सेफ्टी रहे। That is the only logic we are saying DOL should be low preferred. बढ़िया है सर। अब what about DFL my dear friends? Next question लिखेंगे आप, should the DFL of a firm be high or low? DFL कैसा होना चाहिए? हाई होना चाहिए या लो होना चाहिए? यस, तो यहाँ पर हम बोल रहे हैं DFL should be high preferred और लो प्रेफर्ड। ठीक है, Anustha Kumawat sir, is it for regular students or fast track batch? This is fast track batch. This is fast track batch with absolute conceptual clarity covering all the questions of regular batch. Yes, don't worry. So should the DFL of a firm be high or low preferred? यहाँ पर आप लिखेंगे it depends on two elements. Number one, return on investment, and number two, interest rate on loan. Interest rate on loan. Is this demo lecture? Yes, this is demo lecture. This is demo lecture 3. We have already completed first chapter in lecture 1 and 2, and lecture 2 onwards we have started with leverage part. Yes, these are demo lecture. Tomorrow also there will be demo lecture. Day after tomorrow also there will be a demo lecture. Don't worry. So <clears throat> it depends on two elements. Number one, return on investment. Number two, rate of interest on loans, interest rates on loan. So I will say DFL should be high preferred. DFL should be high preferred <clears throat> Yes, <clears throat> DFL जो है ना आपका वो हाई प्रेफर्ड होना चाहिए, बट वो कब हाई प्रेफर्ड रहेगा? आपका DFL कब हाई प्रेफर्ड रहेगा? Just one second. Yes, DFL should be high preferred, but वो हाई प्रेफर्ड कब रहेगा? When return on investment is more than your interest rate on loan.
Interest rate on loan. जब आप कमा ज्यादा रहे हो और आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है लोन पर का वो कम है, उस वक्त आप डरने की बात ही नहीं है, आप बिंदास लोन ले सकते हो, ज्यादा लोन ले सकते हो। बट रिवर्स सिचुएशन रहेगा तो आप ज्यादा लोन नहीं ले सकते हो। DFL should be high preferred when this is the situation, ROI greater than your interest rate on loan. This is called as DFL is favorable. This is called as DFL is favorable. और अगर मैं बोलूंगा reverse situation means what sir? DFL low कब preferred रहेगा? DFL should be low preferred when ROI is less than your rate of interest. Yes, it is ROI less than your rate of interest on loan. That time DFL should be low preferred. And इसी को बोलते हैं unfavorable. DFL is unfavorable, जिसको आप एडवर्स बोल सकते हो। DFL is unfavorable, जिसको हम बोल सकते हैं DFL जो है वो एडवर्स है। एडवर्स है मतलब क्या है sir? We are earning 12% but we are paying rate of interest 15%. Obviously that means that we are earning negative 3%. So don't take loan, and if you want to take, still take limited loan because चल ही नहीं रहा है भाई, बिजनेस बढ़ ही नहीं पाएगा उसके बगैर। कोई बात नहीं, थोड़ा लोन ले, जितना कम ले सकता है उतना ले। That's the logic. Okay, so DFL should be low preferred when this is the situation. DFL should be high preferred when this is the situation. Very good. तो ओवरऑल समरी ये है, DOL low preferred रहेगा such that there is a sufficient margin of safety, that is actual sales and break even sales, there is a gap. And second important thing, DFL, it depends on ROI and rate of interest. If ROI is more, you are earning 20%, you are paying 12%, wonderful, take more loan. But if reverse situation is there, you are earning 12%, you are paying interest 15%, so obviously take minimum loan. So DFL, first scenario favorable, this scenario adverse, unfavorable. Everything, everything, everything clear. Very good. बढ़िया जा रहे हो, सही जा रहे हो सब लोग। Now come to next question. आप सब लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ोगे आगे। हमने अभी अभी लेटेस्ट में क्वेश्चन नंबर 8 को कंप्लीट किया है। All of you, you will come to question number 14.
You will come to question number 14. What it says, Salman Limited's operating and total leverages are 2 and 3 respectively. Okay. So जब ऑपरेटिंग लेवरेज दिया होता है और टोटल लेवरेज मतलब डीटीएल मतलब डीसीएल दिया हुआ है, तो आप फाइनेंशियल लेवरेज तो आसानी से निकाल लोगे। At present level of sales 10,000 units, the selling price per unit of output is 12 rupees, variable cost is 6 rupees, the company has no preference share capital, applicable tax rate is 50%, the rate of interest on the company's debt is 16% per annum. What is the amount of debt in the capital structure of company? ये फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, एक्चुअली फोर्टीन्थ क्वेश्चन है अपने पास। एक काम कर लो, फोर्टीन्थ क्वेश्चन बहुत आसान लग रहा है, फोर्टीन्थ क्वेश्चन को आप होमवर्क ले लो, इसको हम सॉल्व नहीं करेंगे, ये एकदम आसान लग रहा है, इसको आप होमवर्क ले लेना, ठीक है। रिमेंबर, होमवर्क के बगैर आप नहीं पास होंगे। सर बुक नहीं मिले, होमवर्क कैसे करे? मेरे Telegram चैनल पे जाओ तुरंत, CA Prashant Sarda Telegram channel पे जाओ, इंटरमीडिएट FM लिखा है आगे, एंड वहाँ जाकर डाउनलोड कर लो पिन किए हुए नोट्स, आपको ईओबी लिखा हुआ है, एग्जाम ओरिएंटेड बैच, वो नोट्स पिन कर लो, ले लो, डाउनलोड कर लो और उससे सॉल्व करो। क्वेश्चन नंबर 14 सॉल्व करोगे आप होमवर्क। क्वेश्चन नंबर 16 भी आप ट्राई करोगे होमवर्क, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 17 भी आप ट्राई करोगे होमवर्क, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सर तीन तीन होमवर्क, अरे फाइव फाइव रहने वाले, डरो मत। जब ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच है तो ऑब्वियसली होमवर्क आप करोगे, इसी को तो सेल्फ स्टडी बोलते हैं। सर इतने होमवर्क मत दो, सेल्फ स्टडी के लिए टाइम नहीं मिलता है सर। सेल्फ स्टडी में अलग क्या करने वाला है बेटा, यही तो सॉल्व करने वाला है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर होमवर्क के तौर पे आपको करवा दूँगा सॉल्व। क्वेश्चन नंबर 14, 16, 17 ये आपके होमवर्क है। एंड यहाँ पर कुछ कमेंट पार्ट लिखा हुआ है, how this calculation combinations of operating and financial leverage gives highest value least value, वो बता दो, find out that highest value least value, मैं करवा दूँगा वो, आप सिर्फ जगह छोड़िए 4-5 लाइन का। And how this calculations are useful to a finance manager in the company, ये भी मैं करवा दूँगा, डोंट वरी, आप सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करके आना अच्छे से। यस, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर, एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन सॉल्व करते हैं दोस्तों, मजा आ जाएगा, बट उसके लिए कुछ कॉन्सेप्ट्स आपको आने चाहिए। क्वेश्चन नंबर 9 पर जाना है आपको, बट उसके लिए पहले कुछ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी ले लो, उसके बाद हम नाइन्थ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दोस्तों आपको मैं रिटर्न्स वाले फॉर्मूले के लॉजिक समझा देता हूं। रिटर्न्स में R O I, R O N W return on net worth and R O E return on equity, ये तीन टाइप होते हैं। तो सबसे पहले Returns formulae. First will be ROI before tax, return on investment before tax. कोई भी रिटर्न वाला जो फॉर्मूला होगा ना, उसका लॉजिक एक ही होगा। जिस चीज पर आप रिटर्न निकाल रहे हो उसको डिनोमिनेटर में डालो। तो सर हम इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न निकाल रहे तो टोटल इन्वेस्टमेंट डिनोमिनेटर में डाल, टोटल इन्वेस्टमेंट डिनोमिनेटर में डाल दे, न्यूमरेटर में उस इन्वेस्टमेंट पर का रिटर्न डाल दे। इन्वेस्टमेंट पर का क्या रिटर्न रहेगा सर? इन्वेस्टमेंट मतलब लॉन्ग टर्म सभी इन्वेस्टमेंट्स आएंगे, तेरा डेट, तेरा इक्विटी, तेरा प्रेफरेंस, हर चीज आएगा। तो ओवरऑल इन्वेस्टमेंट जो है डेट, इक्विटी, प्रेफरेंस, उनको जो रिटर्न मिलेगा वो न्यूमरेटर में आएगा। तो उनको क्या रिटर्न मिलता है सर? उनको क्या रिटर्न मिलता है सर? उनको रिटर्न मिलता है बेटा EBIT। उनको जो रिटर्न मिलता है वो क्या मिलता है? EBIT मिलता है। एवरीवन क्या रिटर्न मिलेगा? EBIT, earning before interest and tax, and that divided by total investment into 100। Sir ऐसे क्यों बोल रहे हैं आप सर कि टोटल इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न जो है वो EBIT मिलता है? I will explain, ठीक है। तो जरा दो मिनट के लिए आपका EBIT इमेजिन कीजिए। माइनस करते हो आप इंटरेस्ट, अरे डेट वालों को दे रहे हो EBT आएगा, गवर्नमेंट को टैक्स दे रहे हो कोई बात नहीं है, वैसे भी बिफोर टैक्स निकाल रहे थे अपन, EAT आएगा, माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड, ये भी तो प्रेफरेंस वालों को दे रहे हो जो इन्वेस्टमेंट दे रहे हैं आपको, ये डेट वालों को दे रहे थे इंटरेस्ट जो इन्वेस्टमेंट दे रहे थे आपको, और अब जो बचा एनआई वो तो पूरा इक्विटी वालों को बिलोंग करता है जो इन्वेस्टमेंट दे रहे थे आपको। इसका मतलब ये नेट इनकम इक्विटी वालों को पे हुआ, ये प्रेफरेंस डिविडेंड जो है ये प्रेफरेंस वालों को पे हुआ, और ये जो इंटरेस्ट है ये डेट वालों को पे हुआ। डेट हो, प्रेफरेंस हो या इक्विटी हो, टोटल इन्वेस्टमेंट में आते हैं सब चीजें। इनको जो रिटर्न बट रहे हैं वो EBIT में से बट रहे हैं, इसीलिए फॉर्मूला बन गया EBIT by total investment into 100। Very good sir, very good, wonderful sir, समझ गया सर, यस वेरी गुड। <clears throat> नाउ ये बिफोर टैक्स था, क्या बोल रहे हैं यहां पर रेहान का, रेहान क्या बोल रहे हैं sir? It is dedicated to Prashant sir. <clears throat> क्या बात है, शागिर्द है हम प्रशांत सर से उस्ताद के, शागिर्द है हम प्रशांत के उस्ताद के, रसिक उस्ताद का उस्ताद है उस्ताद हमारा, रसिक उस्ताद का उस्ताद है हमारा। क्या बात है भाई साहब, शायर है हमारे साथ यहाँ पर रेहान, क्या जबरदस्त शायरी कर रहे हो भाई। हमारी हिंदी पढ़ने की स्पीड इतनी अच्छी नहीं है, बट डेफिनेटली वो जो इमोशन है तुम्हारा वो हम तक पहुंच रहा है। वंडरफुल भाई, thank you so much, thank you. ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास return on investment before tax आया है। अगर इसी को मुझे, बहुत अच्छा लिखते हो तुम रेहान, कंटिन्यू राइटिंग एंड, uh, शायरी भेजा करो, मुझे भी भेजा करो शायरी। अब मुझे वैसे शायरी पसंद है, अगर आप भेजना चाहो तो आप डेफिनेटली भेजो। मेरे, मेरे बुक्स जो आपको मिलेंगे उस पर मेरा एंड में व्हाट्सएप नंबर है, वो मेरा पर्सनल नंबर रहेगा, तो उस पर आप भेज सकते हो। ठीक है, आप मुझे Instagram पर भी भेज सकते हो। Instagram पर I am Prashant Sarda नाम से मेरा आईडी है, आप भेज सकते हो। तो <clears throat> रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अगर मुझे आफ्टर टैक्स करना है तो क्या करूं सर? तो सर ये जो बिफोर टैक्स वाला फॉर्मूला था इसको आफ्टर टैक्स बनाना होगा। एनीथिंग आफ्टर टैक्स बनाना होगा तो into one minus tax, anything after tax बनाना होगा तो इंटू वन माइनस टैक्स करना है, दैट्स इट। ये बन गया फॉर्मूला आपका आरओआई आफ्टर टैक्स का। हमारे सिलेबस में मैक्सिमम जगह बिफोर टैक्स यूज होता है, बट कुछ जगह आफ्टर टैक्स यूज होगा। तो जब आफ्टर टैक्स पूछा है आपको तब आप ईबीआईटी को इंटू वन माइनस टैक्स कर दीजिए। EBIT into one minus tax is after tax, anything into one minus tax is after tax. जैसे हमने फर्स्ट चैप्टर में देखा टैक्स शील्ड निकालते वक्त इंटरेस्ट जो होता है वो आफ्टर टैक्स भी कंसिडर होता है, तो इंटरेस्ट पर आपको टैक्स शील्ड मिलती है। एनीथिंग को आपको आफ्टर टैक्स करना है तो into one minus tax, anything को अगर बिफोर टैक्स करना होगा तो obviously divided by one minus tax. अगर into tax one minus tax करने से आफ्टर टैक्स बन रहा है तो divided by one minus tax करने से बिफोर टैक्स बनेगा। Very simple logic, mathematical logics, yes. तो ये आपका बिफोर टैक्स और ये आपका आफ्टर टैक्स आ गया। अब बात करते फॉर्मूला नंबर थ्री की, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट के। इसका मतलब दो फॉर्मूले है। मैक्सिमम टाइम सिलेबस में आरओआई बिफोर टैक्स निकाला जाएगा। अगर कुछ नहीं बोला तो दोनों मेथड से आंसर निकाल सकते हो या आफ्टर टैक्स भी निकाल सकते हो। Now coming to third category of formula, return on net worth. इसके लिए आपको नेटवर्थ समझना बहुत जरूरी है। नेटवर्थ मींस व्हाट? भाई नेटवर्थ का मतलब होता है कि share capital plus reserve and surplus. अभी अभी पढ़ा अपन ने, ओके।
Share capital plus reserves and surplus. But दोस्तों शेयर कैपिटल में आपके पास दो टाइप के शेयर कैपिटल होते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल भी होता है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल भी होता है। तो सोचिए रिटर्न ऑन नेटवर्थ निकाल रहे हो आप, तो आप रिटर्न ऑन नेटवर्थ के लिए डिनोमिनेटर में लोगे टोटल नेटवर्थ, यस सर, और लास्ट में इंटू हंड्रेड करेंगे, परसेंटेज चाहिए इसलिए, यस सर। नेटवर्थ वाले कितने लोग हैं? दो लोग हैं सर, एक इक्विटी वाला और एक प्रेफरेंस वाला। बिकॉज शेयर कैपिटल में दोनों शेयर कैपिटल आते हैं, इक्विटी शेयर भी आता है, प्रेफरेंस शेयर भी आते हैं, यस। और इसीलिए नेटवर्थ में भी ये दो आइटम आएंगे, ये दो पार्टी आएंगे, यस। और इनको जो रिटर्न्स बट रहे, एक को एनआई मिल रहा है इक्विटी वालों को और प्रेफरेंस वालों को प्रेफरेंस डिविडेंड मिल रहा है, दोनों भी किसमें से बट रहे हैं? दोनों भी बट रहे अर्निंग आफ्टर टैक्स में से। तो फॉर्मूला बनेगा E A T divided by net worth into hundred. Very good. Fourth item, return on equity. यहां पर जो इक्विटी है ये शेयर होल्डर्स की इक्विटी है, तो यहां पर मैं लिखना चाहूंगा इक्विटी लास्ट में इंटू हंड्रेड। अब आप सोचिए कि इक्विटी वाले लोग मतलब इक्विटी शेयर होल्डर्स। अभी देखो सर, अभी अभी तो आपने बोला था net worth is equal to equity, अब आप नेटवर्थ को अलग ट्रीट कर रहे हो, इक्विटी को अलग ट्रीट कर रहे हो। यस, सिलेबस में सब जगह net worth is equal to equity रहेगा, सिर्फ रिटर्न वाला फॉर्मूला छोड़ा तो। क्यों सर रिटर्न वाले फॉर्मूले में ऐसा क्या होता है? बिकॉज वहां पे नेटवर्थ अलग है और रिटर्न ऑन इक्विटी आरओई अलग है, आर एन डब्ल्यू अलग है। आर ओ एन डब्ल्यू बोल दिया रिटर्न ऑन नेटवर्थ तो प्रेफरेंस भी आ गया, इक्विटी शेयर होल्डर्स भी आ गए। बट जब सिर्फ आरओई लिखा था तो ओनली इक्विटी शेयर होल्डर्स आएंगे, एंड ओनली इक्विटी शेयर होल्डर्स वालों को क्या बिलोंग करता है? तो सर एनआई बिलोंग करता है। ओनली इक्विटी शेयर होल्डर्स वालों को नेट इनकम बिलोंग करता है, इसलिए यहां का फॉर्मूला होगा आपका net income divided by equity into hundred. यहां का फॉर्मूला होगा आपका net income divided by equity into hundred, that will be your ROE formula. Yes sir, return के चारों फॉर्मूले डन है सर। अब एक फॉर्मूला है दोस्तों, एसेट्स टर्नओवर रेशियो, डिफरेंट फॉर्मूला है, इसलिए मैं उसको स्टार मार्क करके लिख रहा हूं। ये आप रेशियो एनालिसिस में सीखोगे, टर्नओवर ग्रुप के अंडर आएगा एसेट्स टर्नओवर रेशियो। पहली बात तो समझ लीजिए, कोई भी टर्नओवर रेशियो जो है वो टाइम्स में होता है, इसका मतलब इंटू हंड्रेड नहीं होगा, जो परसेंटेज में आते हैं उसको इंटू हंड्रेड करते हैं, ये इंटू हंड्रेड नहीं होगा। चलो डन सर। अब एसेट्स टर्नओवर रेशियो, कोई भी टर्नओवर रेशियो होता है ना, तो टर्नओवर का मतलब होता है सेल्स, तो यहां पर न्यूमरेटर में आएगा सेल्स एंड डिनोमिनेटर में आएगा उस चीज का नाम जिसका आप टर्नओवर रेशियो निकाल रहे हो। Denominator, you will take that thing on which you are calculating the ratio. So here I am calculating the ratio on total assets because I am taking assets. So here in the denominator it should be total assets.
Sales divided by total assets my dear friends. Sir ये रेशियो क्या दिखाता है सर आपको? ये रेशियो हमें दिखाता है बेटा कि टोटल एसेट्स डिप्लॉय कर कर बिजनेस में कितना टाइम का सेल्स हो रहा है। जितना टाइम्स का सेल्स ज्यादा होगा उतना अच्छा होगा, क्योंकि उतना तुम्हारे बिजनेस का सेल्स जनरेटिंग कैपेसिटी ज्यादा है। ये क्या दिखाएगा आपको? आपके बिजनेस में जो टोटल एसेट्स इन्वेस्टेड है उसके सामने कितने टाइम्स का सेल्स है, और जितने टाइम्स का सेल्स ज्यादा होगा उतना आपके लिए अच्छा है, क्योंकि उतना आपका सेल्स जनरेटिंग कैपेसिटी ज्यादा है। जितना ये टर्नओवर रेशियो कम होगा उतना आपके लिए खराब है, क्योंकि उतना आपका सेल्स जनरेटिंग कैपेसिटी कम है। कभी भी न्यूमरेटर ज्यादा रहेगा तो आंसर ज्यादा आएगा, न्यूमरेटर कम रहेगा तो आंसर कम आएगा। सेल्स जितना कम है आंसर उतना कम है, बकवास है। सेल्स जितना ज्यादा है आंसर उतना ज्यादा है, वंडरफुल है, एकदम आसान। ओके, टर्नओवर रेशियो। तो अब आप थोड़ा सा रेडी हो चुके हो इस क्वेश्चन को टैकल करने के लिए। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाओ। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है और उसको सॉल्व करेंगे हम। आप सॉल्व करने के पहले ही उसको एल डी आर मार्क कर दोगे, last day revision, L D R last day revision mark कर दोगे उसको। Yes, last day revision, L D R, L D R, L D R कौन बोलता है अपने सीए अपॉर्चुनिटी में? एल डी आर कौन बोलता है? तोड़ मालिक बोलते हैं। यस, अमित तातेड़ सर बोलते हैं L D R last day revision. उन्होंने पहली बार इंडिया भर में ये वर्ड निकाला था, L D R last day revision. Okay, तो क्वेश्चन नंबर नाइन जो है ये आपको पढ़ना है, अच्छे से समझना है और मेरे साथ सॉल्व करना है। ये आपका पेज नंबर ट्वेंटी पर है, ठीक है। क्या आप पढ़ेंगे इसमें? देखिए अभी सेल्स दिया है आपका सेवेंटी फाइव लैक्स, वेरिएबल कॉस्ट दिया है आपको फोर्टी टू लैक्स, फिक्स कॉस्ट आपको दिया है छह लाख, एंड डेट अमाउंट जो है वो फोर्टी फाइव लाख है, नाइन परसेंट से इससे आपको मिल जाएगा इंटरेस्ट अमाउंट, और आपको इक्विटी का अमाउंट दिया है fifty five lakhs. Okay, what is the firm's what is the firm's ROI, return on investment? अब फर्म का आरओआई निकालना है आपको। आरओआई का फॉर्मूला होता है डिनोमिनेटर में टोटल इन्वेस्टमेंट। इस फर्म के पास टोटल इन्वेस्टमेंट कितने हैं? इक्विटी के 55 लाख है, डेट के भी 45 लाख है, दोनों को मिलाकर इक्विटी टोटल इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। तो फिर आपका टोटल इन्वेस्टमेंट रहेगा one crore forty five lakh plus fifty five lakh, and इसके न्यूमरेटर में आपको लिखना होगा ईबीआईटी, जो कि मेरे पास रेडी नहीं है, तो मुझे इनकम स्टेटमेंट बनाकर पूरा कंप्लीट कर देना पड़ेगा। वैसे भी फोर्थ पार्ट पढ़िए, आपको ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल और कंबाइंड लेवरेज पूछा है। यस, तो चलिए इनकम स्टेटमेंट पहले बना लेते हैं।
पेज नंबर 20 पर आपका क्वेश्चन नंबर 9 मार्क कर लीजिए इसको L D R last day revision के लिए। Income statement, serial number, particulars, amount rupees. Serial number A will be sales. कितना है सेल्स आपका? 75 लैक्स। यस, ये क्वेश्चन जो है ये 10 मार्क का क्वेश्चन है। अगर एग्जाम में आ जाए तो 10 मार्क के लिए आएगा, बिकॉज 6-6 पार्ट्स निकालने आपको, 5 या 6 पार्ट भी निकालने रहेंगे तो 10 मार्क के लिए पूछ सकते हैं। इसमें से 2-3 पार्ट अगर पूछे रहेंगे तो 6 मार्क के लिए रहेंगे या 8 मार्क के लिए रहेंगे। Sales 75 lakhs. B part will be variable cost 42 lakh. C part will be contribution, obviously A minus B. तो लीजिए कैलसी, फिर तो शिद्दत से करेंगे। सही बात है भाई, शिद्दत से ही करना पड़ेगा, पूरे सिलेबस को लाइटली नहीं ले सकते हम लोग। 75 minus 42 will give you 33 lakhs contribution. D part will be fixed cost. Fixed cost is given 6 lakhs. EBIT will be C minus D, 27 lakhs. F part will be interest, 45 lakh into 9%, 4 lakh 5,000. G part will be EBT, E minus F, 22 lakh 95,000 is your EBT. That's it. इतना ही पार्ट था।
तो ये आपका ईबीटी तक का आंसर रेडी हो गया है। अब आपको ईबीआईटी पता है 27 लैक्स, तो हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे फर्स्ट पार्ट के लिए। ROI, let's assume before tax because tax wax दिया नहीं है, इज इक्वल टू डिनोमिनेटर में आएगा टोटल इन्वेस्टमेंट, टोटल इन्वेस्टमेंट पर हम कमाते हैं ईबीआईटी, और लास्ट में इंटू हंड्रेड बिकॉज हमें परसेंटेज निकालना है। So it will be 27 lakhs divided by 45 lakh plus 55 lakh, मतलब ही 1 करोड़। तो सर 1 करोड़ डायरेक्टली लिख देंगे ना sir? Yes I know, but ये रेगुलर क्लास मतलब ये एग्जाम नहीं है, ये प्रॉपर क्लास है, तो मैं आपको ये दिखाना चाहता था कि कैसे आ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आपका आंसर विदाउट कैल्सी 27%, 27 लाख डिवाइड बाय 1 करोड़ कितना होगा रे? 27% ही तो होगा, कैल्सी क्यों चाहिए उसके लिए? यस, बिफोर टैक्स आ गया आपका 27%। चलो बढ़िया है। अब क्या करेंगे, व्हाट नेक्स्ट, इसके बाद क्या करेंगे? तो क्वेश्चन पढ़ो क्या पूछा है अभी। फर्स्ट पार्ट डन है अपना। Second part, does it have favourable financial leverage? भाई फेवरेबल फाइनेंशियल लेवरेज है या नहीं है उसके लिए आरओआई जो 27% आया है उसको रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ कंपेयर करना होगा 9%। अगर मेरा लोन मुझे 9% पे मिल रहा है, मेरा इन्वेस्टमेंट अगर 27% पे हो रहा है, तो ऑब्वियसली मेरा कॉस्ट कम है, मेरा रिटर्न ज्यादा है। मोहे मोहे कॉस्ट कम है, रिटर्न ज्यादा है, तो भाई ले लो लोन, जितना ले सकते हो ले लो। ओके, तो यहां पर हम बोलेंगे कि ये फेवरेबल है भाई हमारे, ठीक है। तो second part, so for second part we will say since ROI is greater than ROI into bracket लिख सकते हैं आप 27% is greater than interest rate on loan 9%, the firm has favorable DFL. The firm has favorable DFL. बढ़िया है sir, the firm has a favorable DFL. <clears throat> तो सर सेकंड पार्ट भी डन है। यस, सेकंड पार्ट भी डन है। हमने आरओआई को कंपेयर किया रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ। थर्ड पार्ट, If the firm belongs to industry whose assets turnover is 3, does it have a high or low asset leverage? मतलब एक ये जो फर्म है ये अगर इस इंडस्ट्री को बिलोंग करता है जिसका टर्नओवर 3 टाइम्स है, एसेट्स टर्नओवर इंडस्ट्री का 3 टाइम्स है, तो आपकी फर्म का टर्नओवर हाई या लो है वो निकालना है। ऑब्वियसली वो हाई या लो इंडस्ट्री के साथ कंपेयर करना होगा आपको। इंडस्ट्री का टर्नओवर रेशियो कितना है? 3 टाइम्स है। <coughs> एक काम करो, फर्म का टर्नओवर रेशियो निकालो, फर्म का एसेट्स टर्नओवर रेशियो निकालो और फिर देखते वो इंडस्ट्री के मुकाबले कितना है, कैसा है। एसेट्स टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला था sales divided by total assets. Sales तो खैर रेडी है 75 lakhs, yes sir. Total assets भी रेडी है, कैसे सर? लायबिलिटी साइड रेडी है ना, कौन सा लायबिलिटी साइड सर? इक्विटी और डेट का टोटल लायबिलिटी साइड रेडी है तो वही तो एसेट होगा सर। इक्विटी प्लस डेट, तो सर करंट लायबिलिटी भी तो आते हैं, तो वो करंट लायबिलिटी करंट एसेट से नेट ऑफ होकर नेट करंट, नेट करंट एसेट्स हो सकते हैं ना। आपका टोटल एसेट साइड तो नेट करंट एसेट्स भी तो आ सकता है। तो liability is equal to asset, इसका मतलब 1 crore will be your total assets, 1 crore will be your total assets. तो चलो हम लोग हमारे फर्म का टर्नओवर रेशियो निकालते हैं। थर्ड पार्ट हम सॉल्व कर रहे हैं। Assets turnover ratio is equal to sales divided by total assets. 75 lakh का सेल्स है, टोटल एसेट्स 1 करोड़ के है। आपका आंसर जो है फर्म का वो भाई साहब 0.75 टाइम्स आया है, 0.75 टाइम्स आया है, जबकि इंडस्ट्री का ये टर्नओवर रेशियो 3 टाइम्स है। मतलब इंडस्ट्री के पास अगर एक खोखा होता ना 1 करोड़, तो इंडस्ट्री मतलब बाकी लोग अपने जैसे अपने बिजनेस वाले 3 करोड़ का सेल करते और अपना फर्म 75 लाख का सेल कर रहा है। हमारे फर्म के पास लो एसेट लेवरेज है। Therefore since industry assets turnover ratio is 3 times, comma, our firm's assets turnover ratio is low. Our firm's assets turnover ratio is low. Very good. तो चलिए थर्ड पार्ट भी डन है। फोर्थ पार्ट में तो उन्होंने पूछा था आपको तीनों लेवरेजेस, तो फोर्थ पार्ट में DOL is equal to contribution by EBIT, contribution by EBIT is DFL, DOL, EBIT by EBT is DFL, DCL is equal to DOL into DFL. बोलिए कंट्रीब्यूशन कितना है? 33 लाख है सर, 33 लाख डिवाइड बाय 27 लाख। लीजिए कैलसी, क्या कर रहे हो तुम, पूरा लाख दबाते हो क्या? 33 डिवाइड बाय 27 करो ना, 33 डिवाइड बाय 27, 1.2222222 टाइम्स। यस। दूसरा EBIT by EBT, EBIT is 27 lakhs, EBT is 22 lakh 95. 27 divided by 22.95, 1.18 times. आपका आंसर आता है 1.18 times. Yes. And last case 1.22 into 1.18, 1.44 times. सी दो दो डेसिमल लिख दिया हमने आंसर भी, तीनों लेवरेजेस भी आ गए आपके। फोर्थ पार्ट में यही पूछा था आपको। फिफ्थ पार्ट में क्या पूछा है देखते एक बार। फिफ्थ पार्ट में क्या पूछा है आपको? If sales drops to 50 lakh rupees, what will be the new EBIT? If sales drops to 50 lakh rupees, what will be the new EBIT? तो चलो फिर सेल्स नया ले लेते हैं 50 लैक्स और फिर से EBIT निकाल लेते हैं नीचे तक। इनकम स्टेटमेंट ड्रॉ करना होगा इधर। तो फिफ्थ पार्ट आपको इनकम स्टेटमेंट ड्रॉ करके सॉल्व करना होगा।
If sales drops to rupees 50 lakhs, क्या करना होगा? न्यू ईबीआईटी निकालना होगा। Serial number, particulars, amount rupees, सिर्फ ईबीआईटी तक पहुंचना है। A part your sales, A part will be your sales, your sales are 50 lakhs. B part will be variable cost. Sir variable cost earlier was 42 lakhs, sir उतना ही ले लो सर। वाह बेटा, वेरिएबल को उतना ही लेंगे तो फिक्स बन जाएगा ना मेरे दोस्त, तो फिर कैसे करेंगे सर? अरे variable 42 lakh divided by sales 75 lakhs into 100 करके देख कितना परसेंट आता है। 42 lakh divide by 75 lakh into 100 करेंगे तो 56% आता है। तो हमारा आगे भी 56% ही रेशियो मेंटेन्ड होगा, हमारा आगे भी 56% रेशियो ही मेंटेन्ड होगा, because sales vary as per variable cost varies as per sales. तो फिर यहां पर 50 लाख पर 56%, 50 लाख पर 56% करना होगा। It comes to 28 lakhs. And C part you will get your contribution A minus B. 22 lakhs का आपका कंट्रीब्यूशन आता है, राइट? और उसके बाद क्या होगा? फिक्स कॉस्ट माइनस कर दो आप फिक्स कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट कितना लोगे बताइए? फिक्स कॉस्ट पहले कितना था भाई साहब? 6 लैक्स का फिक्स कॉस्ट था। क्या फिक्स कॉस्ट को भी सर इस तरीके से परसेंटेज निकालेंगे as a percentage of sales और उसको वैसे ही चेंज करेंगे क्या सर? फिक्स कॉस्ट फिक्स्ड रहता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ क्या रहता है वो सेल्स। तो क्या करना होगा बताइए? इररिस्पेक्टिव ऑफ अगर सेल्स रहेंगे तो क्या करना पड़ेगा? पूरा का वैसे कि वैसे 6 लैक्स का फिक्स कॉस्ट लेना पड़ेगा आपको। तो यहां पर ले लीजिए आपका फिक्स कॉस्ट 6 लैक्स और ई पार्ट में आ जाएगा आपका प्रॉफिट मतलब EBIT and that will be C minus D. कितना आएगा? 22 लाख माइनस 6 लैक्स, 16 लैक्स आंसर आता है आपका।
एवरीवन 16 लैक्स आपका आंसर आ रहा है क्या? 16 लैक्स आपका आंसर आ रहा है क्या? यस। सो एक मिनट सब लोग, आ गया आंसर। चलो बढ़िया है, बढ़िया है। हमारे साथ इंडिया की सबसे दिग्गज दिग्गज फैकल्टी, सबसे अच्छे टीचर कॉस्टिंग के विनोद रेड्डी सर जस्ट आए मेरे ऑफिस में। Hello everyone, see who is here.
Hello,
तो विनोद सर का भी एग्जाम ओरिएंटेड बैच जो है वो 15 तारीख से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों।
यस
विनोद सर प्लीज आपके बैच के बारे में प्लीज बताइए।
दोस्तों, अभी आप हम देख ही रहे कि प्रशांत सर के बैच को अब ट्रेमेंडस रिस्पांस दिया एग्जाम ओरिएंटेड। तो हमने रेगुलर बैच तो अभी जस्ट फिनिश किया है कॉस्टिंग का, थर्टीएथ नवंबर को फिनिश भी हो चुका है। रेगुलर बैच का प्रोडक्ट भी अवेलेबल है, प्रोडक्ट कोर्स जो भी जिसको बोलते हैं अवेलेबल है। आ, आप वो बाय कर सकते हो फ्रॉम द रिस्पेक्टिव नंबर्स, आपको पता है। एंड हमारा भी एग्ज़ाम कॉस्टिंग का भी एक एग्ज़ाम ओरिएंटेड बैच आएगा, जो ऑब्वियसली जिन्होंने रेगुलर बैच किया है उनको रिपीट करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बट अगर आपको लगता है कि आपने क्लास अच्छे से नहीं किए तो आप कर सकते हो जिन्होंने रेगुलर बैच किया है। या हो सकता है कि रेगुलर बैच आपको आपने कहीं और से लिया है और आपको लगता है कि नहीं सर इतना कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं हुआ है, तो आप कॉस्टिंग के रेगुलर बैच को या एग्जाम ओरिएंटेड बैच को आ सकते हैं। एंड तीसरा कैटेगरी हो सकता है कि कुछ लोगों ने एग्जाम अभी दिया है and they are not sure कि वो उनका कॉस्टिंग हो पाएगा नहीं हो पाएगा, जो भी कुछ है, तो उनके लिए भी है, ठीक है। तो ये एग्जाम ओरिएंटेड बैच अपना फिफ्टींथ जनवरी से स्टार्ट होने जा रहा है, फिफ्टींथ जनवरी 2024। तो फिफ्टींथ जनवरी से मिलेंगे बच्चों, टाइमिंग वगैरह बाकी सब डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। Meanwhile you can subscribe to our channel Vinod Reddy Telegram channel पे सब्सक्राइब करो। Prashant Sarda सर का चैनल तो आपने सब्सक्राइब किया ही रहेगा आई एम श्योर। उस पर हम लोग ये हैंड रिटन नोट्स, पिछले बैच के नोट्स सब कुछ मिलेगा आपको, क्योंकि उसमें हम बहुत सारा फ्री रिसोर्स उस पर आपको अवेलेबल मिल जाता है। तो प्रशांत सर, विनोद सर, विनोद रेड्डी, अमित तातेड़, ये सब यू, uh, चैनल सब्सक्राइब करके रखो। मैं Telegram चैनल की बात कर रहा हूँ। So see you soon my friends, thank you so much.
तो चलिए विनोद सर की बैच में भी आपको ऐसे ही जबरदस्त जबरदस्त मजा आएगा और आपको भी कंसेप्चुअल क्लैरिटी अनदर लेवल पे मिलेगी। और आपको इनफैक्ट आज, आज के लेक्चर में मैंने बोला था विनोद सर का Telegram चैनल तो सब्सक्राइब करना ही है आपको। वो योगा का आपने सब्सक्रिप्शन किया है मेरे साथ, मैंने एग्जैक्टली बताया था योगा का आपको सब्सक्रिप्शन करना है, मैं वेट कर रहा हूँ बोलकर आपके लिए। तो योगा के सब्सक्रिप्शन नहीं किए रहेंगे तो तुरंत अभी कर लो, क्योंकि ultimately it's all about de-stressing our self. Okay, तो योगा के सब्सक्रिप्शंस नहीं किए, शायद, शायद आपका नेट चल रहा होगा इधर इस बैच के लिए, तो कोई बात नहीं, आप ये जैसे ही एंड होता है उसके बाद Telegram चैनल पे जाके सब्सक्रिप्शन कर लेना। योगा का सब्सक्रिप्शन भी उधर ही होता है, ठीक है। और जैसे कि सर ने बोला हमारे नोट्स वगैरह सब कुछ उधर ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर शिवम की एक क्वेरी है। शिवम क्या बोल रहे हैं, सर इनकम स्टेटमेंट के साइड में एक और कॉलम करके हेडिंग देकर सॉल्व कर सकते हैं क्या सर एग्जाम में? यस एब्सोल्युटली शिवम, बिल्कुल वैसे ही कर सकते करोगे आप शिवम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एब्सोल्युटली कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए यहां पर आपके पास, अ, ईबीआईटी आ चुका है 16 लैक्स। यहां का सबसे बड़ा एक्सीडेंट पॉइंट है दोस्तों ये वाला। लोग क्या कर लेते हैं, फिक्स कॉस्ट बना देते हैं वेरिएबल कॉस्ट को। जो ऊपर आपने 42 लाख देखा था वो 42 लाख वैसे ही रख देते हैं। That is the biggest mistake, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और लास्ट पार्ट इस क्वेश्चन का है वो सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट क्या बोलता है, at what level of sales the EBT will be equal to zero. At what level of sales the EBT will be equal to zero. तो इसको भी हम रिवर्स कैलकुलेशन करके सॉल्व कर सकते हैं, ईबीटी को जीरो लेकर सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो सिक्स्थ पार्ट, इस आंसर का हम लोग सिक्स्थ पार्ट सॉल्व कर रहे हैं। If EBT of firm is equal to zero, if EBT of firm is equal to zero, तो ऐसे केस में आप same to same format copy कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप सेम टू सेम फॉर्मेट यहां पर कॉपी कर लोगे एंड नो डाउट हम लोग क्या करने वाले, जब हम कॉपी करेंगे तो नकल को भी अकल लगती है दोस्तों। हम लोग कॉपी करते वक्त क्या करेंगे, नंबर्स चेंज करेंगे ऑफ कोर्स। ओके, अब यहां पर रिवर्स कैलकुलेशन करना है, तो इंटरेस्ट लेस कर दिया है मैंने और ईबीटी आ चुका है मेरा, और ईबीटी कितना आया है, जीरो। एंड हम जा रहे हैं रिवर्स, हम जा रहे हैं रिवर्स पे, तो फिर जीरो लेकर आगे बढ़ते। इंटरेस्ट तो खैर उतना ही रहेगा, 45 लाख के डेट पर 9%, मतलब जितना इंटरेस्ट तुमने ऊपर लिया था ओरिजिनली 4,05,000 वही आएगा। तो यहां पर भी आप पिछले इनकम स्टेटमेंट को एक कॉलमनर बनाकर भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो 4,05,000 आ रहा है। अगर नीचे जीरो है और इंटरेस्ट 4,05,000 है, इसका मतलब ईबीआईटी भी 4,05,000 ही होना चाहिए। सर क्यों सर यहां पर क्यों 4,05,000 ले रहे हो सर आप, किस बेसिस पर ले रहे हो सर, किस बुनियाद पे ले रहे हो सर आप? अरे बाबा नीचे अगर जीरो लाना है तो ये दोनों नंबर इक्वल होने चाहिए ना, तभी तो ये माइनस होकर ये जीरो आएगा। यस, और अब यहां से और रिवर्स जाएंगे तो आपका EBIT plus fix cost will give you contribution. So your contribution figure is 10,05,000। Reverse calculation करके इन दोनों को ऐड करके कंट्रीब्यूशन नंबर इज 10,05,000।
अगर 56% तुम्हारा वेरिएबल कॉस्ट है तो कैन वी से 44% तुम्हारा कंट्रीब्यूशन है। अगर 56% तुम्हारा वेरिएबल कॉस्ट है तो contribution as a percentage of sale कितना है? 44% रहेगा, बचा हुआ भाई और क्या है। तो ten lakh five thousand, ten lakh five thousand divided by 44% will give you the answer. Ten lakh five thousand divided by 44% will give you the answer twenty-two lakh eighty-four thousand zero nine one. आ गया क्या आंसर? यस, twenty-two lakh eighty-four thousand zero nine one answer आ रहा है। एंड बैलेंसिंग फिगर twelve lakh eighty-four thousand zero nine one आया। Twelve lakh eighty-four thousand zero nine one ये आपका बैलेंसिंग फिगर आता है। या आप उसको 56% भी पकड़ सकते हो। इसका 56% अगर मैं निकालूं तो एग्जैक्टली वही आता है, twenty-two eighty-four zero nine one into 56%। नहीं, वो नहीं आ रहा है, 56 नहीं आ रहा है, आपको बैलेंसिंग फिगर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर टेन लाख फाइव थाउजेंड आपका फाइनल आंसर है, टेन लाख फाइव थाउजेंड आपका कंट्रीब्यूशन है और वो आपके सेल्स का 44% है, तो हमने डायरेक्टली उस अमाउंट को डिवाइड बाय 44% करके ये आंसर निकाला है और ये हमारा बैलेंसिंग फिगर आ गया है। रिवर्स कैलकुलेशन करके जा रहे थे हम लोग, हम लोग फिर से यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, E B I, E B T zero लिया है, इंटरेस्ट यहाँ पर फोर लाख फाइव थाउजेंड था, तो ई बी आई टी और ई बी टी सेम रहना चाहिए, इसलिए ये फोर लाख फाइव थाउजेंड हुआ। Four lakh five thousand plus fix cost करने से आपको कॉन्ट्रीब्यूशन मिला टेन लाख फाइव थाउजेंड। अगर 100 में से 56% निकाल दिया जाए तो 44% रहेगा आपका contribution. So ten lakh five thousand divided by 44% will give you this answer twenty-two lakh eighty-four thousand zero nine one. Yes, sales का 56% है आपका वेरिएबल कॉस्ट, तो 44% आपका कंट्रीब्यूशन है। 56% अगर आप <clears throat> वेरिएबल कॉस्ट बोलते हो तो कंट्रीब्यूशन आपका 44% होता है।
यस, तो इस तरीके से हम लोग रिवर्स कैलकुलेशन करके सॉल्व किए। सर इसके और कोई मेथड्स है क्या सर? एंड ऑब्वियसली और मेथड भी रह सकते हैं, जैसे कि आप सीधा सीधा डीएफएल के परसेंटेज चेंज वाले फॉर्मूले यूज करके भी कर सकते हो। डीएफएल के डी, डीसीएल का अगर इधर परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला यूज करूंगा तो भी आंसर आएगा, बट उससे राउंड ऑफ डिफरेंस बहुत ज्यादा आएगा, उससे राउंडिंग ऑफ डिफरेंस बहुत ज्यादा आएगा। इसलिए ये सबसे बेस्ट मेथड होता है इनकम स्टेटमेंट वगैरह, इससे आंसर एकदम आसानी से आते हैं, अच्छे से समझते भी है। ग्रेट, तो ये हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों, आपके अगर <clears throat> लेवरेज में प्रेफरेंस शेयर्स आता है तो क्या होता है? आपके लेवरेज में अगर प्रेफरेंस शेयर्स आते हैं तो सर आपको प्रेफरेंस डिविडेंड देना होता है सर। उस केस में प्रेफरेंस डिविडेंड देने के लिए दोस्तों क्या करना पड़ेगा, देखिए, if preference dividend is given तो ऐसे केस में sales minus variable cost contribution, ये पार्ट तो सेम ही रहेगा, माइनस फिक्स कॉस्ट ईबीआईटी, ये पार्ट भी सेम ही रहेगा। मतलब कैन वी से ऑपरेटिंग पार्ट में कोई चेंज नहीं है। यस सर, ऑपरेटिंग पार्ट में कोई चेंज नहीं है सर, बट फाइनेंशियल पार्ट में ऐसा नहीं होता है। ईबीआईटी में से माइनस करेंगे इंटरेस्ट, मिलेगा आपको ईबीटी। अब आपको पे करना होगा टैक्स और मिलेगा ईएटी। अब आप माइनस करोगे प्रेफरेंस डिविडेंड तो आपको मिलेगा एनआई, जिसके बेसिस पर आप निकालोगे ईपीएस। बट दोस्तों ये प्रेफरेंस डिविडेंड टैक्सेशन के बाद क्यों आ रहा है? टैक्सेशन देने के बाद माइनस पीडी क्यों कर रहे हैं सर? पहले कर दो टैक्स बच जाएगा। ऐसा नहीं होता है बेटा, पहले कर दो टैक्स बच जाएगा ऐसा नहीं होता। Preference dividend is non tax deductible. क्या बोला sir? Preference dividend is non tax deductible, मतलब टैक्सेशन के लिए उसको डिडक्शन करना अलाउड नहीं है, because it is not PNL account, it is PNL appropriation item. वो पीएनएल अकाउंट वाला आइटम नहीं है, पीएनएल अप्रोप्रिएशन वाला आइटम है वो, तो उसकी वजह से टैक्स सेव नहीं होता है तेरा, इसलिए तेरा प्रेफरेंस डिविडेंड बाद में आता है, टैक्सेशन के बाद। और ये फाइनेंशियल पार्ट है और इसमें चेंज दिखा, इसका मतलब डीओएल में कोई चेंज नहीं होगा, डीओएल विल बी सेम। डीएफएल के हद तक चेंजेस आएंगे। डीएफएल में percentage change in EPS divided by percentage change in EBIT, ये फॉर्मूला है। अब अगर ये फॉर्मूला जो है ना फाइनेंशियल पार्ट का, ये फॉर्मूले में एंड पॉइंट और स्टार्ट पॉइंट ले लिया हमने, फाइनेंशियल लेवरेज का एंड पॉइंट और फाइनेंशियल लेवरेज का स्टार्ट पॉइंट अगर मैं ले रहा हूं तो उसके बीच जो जो आइटम आए नहीं आए व्हाट एवर, उसका इफेक्ट तो ईपीएस में आ गया है। फॉर्मूला बदलने की जरूरत नहीं है, फॉर्मूला विल रिमेन सेम, ये फॉर्मूला भी सेम रहेगा। क्यों सर? क्योंकि एंड पॉइंट ईपीएस लिया है तूने, उसमें सब चीजों का इंपैक्ट आ गया। पीडी नहीं लिया तो ईपीएस अलग आएगा, पीडी लिया तो ईपीएस अलग आता है। तो ऑब्वियसली आपको फॉर्मूला बदलने की क्या जरूरत है, ईपीएस में ही इंपैक्ट आ चुका है पीडी का। यस। अब दूसरा फॉर्मूला था डीएफएल का, EBIT by EBT। तो can we write EBIT minus interest? Same है ना, ईबीटी लिखू क्या और ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट लिखू क्या, एक ही बात है। यस सर। और हमें वो भी याद है सर कि वो इंटरेस्ट की वजह से ही हुआ था सर फाइनेंशियल पार्ट, क्योंकि इंटरेस्ट सेम रहता है सर, हमको याद है सर। अगर तुझे इतना याद है कि इंटरेस्ट सेम रहता है तो तू ये भी तो याद कर कि प्रेफरेंस डिविडेंड भी सेम रहता है। अब प्रेफरेंस डिविडेंड पिक्चर में आ चुका है, जैसे इंटरेस्ट एक फिक्स्ड एक्सपेक्टेशन है प्रेफरेंस वालों के, इंटरेस्ट भी तो एक फिक्स्ड एक्सपेक्टेशन है डेट वालों के। तो ऐसे केस में प्रेफरेंस डिविडेंड भी एक फिक्स कॉस्ट हो गया, जैसे इंटरेस्ट एक फिक्स कॉस्ट है फाइनेंस का, प्रेफरेंस डिविडेंड भी एक फिक्स कॉस्ट है फाइनेंस का। यस सर, बात तो सही है। तो फिर जैसे इंटरेस्ट तूने माइनस किया है वैसे प्रेफरेंस डिविडेंड भी माइनस होगा। यस सर, बिल्कुल माइनस होगा सर, प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस होगा दोस्तों। मगर एक बात ध्यान से सुनिए, एक बात ध्यान से सुनिए मेरी, प्रेफरेंस डिविडेंड के पहले भरना पड़ता है टैक्स, बाद में प्रेफरेंस डिविडेंड भरना पड़ता है। तो प्रेफरेंस डिविडेंड का अगर कमिटमेंट दस रुपए का रहेगा तो वो दस का नहीं होता है, पहले टैक्स भरना होता है फिर वो दस मिलना चाहिए। तो प्रेफरेंस डिविडेंड को बिफोर टैक्स बनाना पड़ेगा आपको, ताकि हम पहले टैक्स भर पाए फिर पीडी भर पाए। हमें प्रेफरेंस डिविडेंड को बिफोर टैक्स बनाना है। अब भी अब भी बात किया था अपन ने, किसी भी चीज को आफ्टर टैक्स बनाना होगा तो क्या करना पड़ता है और बिफोर टैक्स बनाना है तो क्या करना पड़ता है। यस सर, याद है सर, आफ्टर टैक्स बनाना होता है तो सर इंटू वन माइनस टैक्स करते हैं, और बिफोर टैक्स बनाना है तो divided by one minus tax. बिल्कुल सही है। तो हम लोग क्या करेंगे, प्रेफरेंस डिविडेंड को divided by one minus tax करेंगे, प्रेफरेंस डिविडेंड को divided by one minus tax करेंगे। ये क्या बन गया sir, preference dividend before tax. क्यों बनाया सर? क्योंकि हम पहले टैक्स भरने के बाद ही पीडी भर सकते हैं। तो हमारा कमिटमेंट अगर दस रुपए दिख रहा है प्रेफरेंस डिविडेंड का तो वो दस नहीं है, दस से ज्यादा है, क्योंकि पहले भरना पड़ेगा टैक्स, फिर बचेंगे दस जो हम पीडी वालों को देंगे, प्रेफरेंस वालों को देंगे in the form of preference dividend. तो हमारा फॉर्मूला क्या बन रहा है, DFL is equal to EBIT divided by EBIT minus interest minus PD upon one minus tax.
यस सर। अब फाइनेंशियल लेवरेज चेंज हो गया तो कंबाइंड लेवरेज भी चेंज हो जाएगा। कंबाइंड लेवरेज के हद तक क्या होगा? कंबाइंड लेवरेज के हद तक डीओएल इंटू डीएफएल, ये फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा। क्यों सेम रहेगा सर? ये फॉर्मूला सेम रहेगा बेटा, बिकॉज डीएफएल एडजस्ट हो गया ना, फॉर्मूले को चेंज करने की क्या जरूरत है, डीएफएल चेंज हो जाएगा with PD without PD. Yes sir. DCL का दूसरा फॉर्मूला है दोस्तों, percentage change in EPS divided by percentage change in sales. ये फॉर्मूला भी सेम रहेगा दोस्तों, इसको भी बदलने की जरूरत नहीं है। क्यों सर? क्योंकि ईपीएस तुम लास्ट पॉइंट ले रहे हो, सेल्स तुम फर्स्ट पॉइंट ले रहे हो, उसके बीच जो जो आइटम्स आए नहीं आए सबका इंपैक्ट ईपीएस में आ चुका है, फॉर्मूला बदलने की जरूरत नहीं है। यस सर, बिल्कुल सही है। और तीसरा part, DCL is equal to contribution divided by EBT था वो, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी को मैं ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट लिख सकता हूं, ईबीटी है अभी तक। यस, और जैसे ऊपर भी तो ईबीटी था, तुमने EBIT minus interest minus PD upon one minus tax किया है, न्यूमरेटर सेम रखा है, तो यहां पर भी न्यूमरेटर कंट्रीब्यूशन सेम रखा है, डिनोमिनेटर में वही चेंज करना जो ऊपर चेंज किया है। यस सर, इसका मतलब माइनस होगा PD upon one minus tax. What is that PD upon one minus tax? Preference dividend before tax. Why before tax? Because first you need to pay tax, बाद में बचना चाहिए प्रेफरेंस डिविडेंड जो आप पे करने वाले हो। यस सर, पूरा का पूरा कंसेप्चुअल क्लैरिटी एकदम जबरदस्त। हमारे साथ लेवरेज के पहले सात फॉर्मूले थे, आज हमने डीओएल का एक और फॉर्मूला देखा, one by MOS, one by MOS, तो आठ बन गए। और ये दो फॉर्मूले देखे जो चेंज हो रहे हैं। कौन से दो फॉर्मूले चेंज हो रहे हैं सर? ये जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूं अभी, DFL is equal to EBIT upon EBT की जगह EBIT minus interest minus PD upon one minus tax. And DFL जैसे चेंज हुआ है वैसे ही डीसीएल भी चेंज होगा। डीसीएल का फॉर्मूला क्या है? Contribution divided by EBIT minus interest minus PD upon one minus tax. Yes, ये वाला फॉर्मूला रहेगा फिर। वेरी गुड, बढ़िया है। तो ये वाला फॉर्मूला रहेगा आपका कौन सी चीज का? डीसीएल का। डीसीएल का ये फॉर्मूला, डीएफएल का वो फॉर्मूला। ऑलरेडी सात फॉर्मूले प्लस एक नया आठ वन बाय एमओएस वाला तो फिर टोटल हो गए दस। ये दो को जोड़कर टोटल हो गए दस, पहले के सात, बाद में का आज का एक वन बाय एमओएस वाला DOL is equal to one by MOS, फिर डीएफएल का ये नया वाला फॉर्मूला एंड डीसीएल का ये नया वाला फॉर्मूला। ये नए वाले फॉर्मूले सर नहीं यूज किया तो चलेगा क्या सर? यूज करना ही नहीं है अगर प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं रहेगा तो, बट यूज करना ही पड़ेगा अगर प्रेफरेंस डिविडेंड रहा तो। आपके पास चॉइस नहीं है, ये करना ही पड़ेगा। ओके, तो टोटल लेवरेज के दस फॉर्मूलेज हो गए दोस्तों। जबरदस्त तरीके से पूरे दस के दस फॉर्मूलेज अच्छे से हमने कर लिए, कंसेप्चुअली हर फॉर्मूले को हमने रिवाइज किया है। चलिए एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उसके बाद क्लोज करते हैं आज के लिए। तो आपका एक क्वेश्चन जो अभी हम सॉल्व कर रहे हैं बेस्ड ऑन प्रेफरेंस डिविडेंड, वो है क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन है। एक बार क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व किया तो इलेवेंथ आपका होमवर्क रहेगा, ट्वेल्थ आपका होमवर्क रहेगा एंड थर्टीन आपका होमवर्क रहेगा। इलेवन ट्वेल्थ थर्टीन ये आपके होमवर्क रहेंगे। यस सर, सर ऑलरेडी आपने तीन दिए थे सर, यस और तीन, क्या फर्क गिरेगा? मैंने बोला ना एग्जाम ओरिएंटेड बैच में अगर मैं पूरा रेगुलर बैच का हर क्वेश्चन करवा रहा हूं तो बेटर रहेगा कि तुम करो ना, हम लोग हैं यहाँ पर सॉल्व करने के लिए साथ में। अगर आपको नहीं आया ना, मैं आपको नेक्स्ट डे इतना यकीन दिलाऊंगा कि आपको सब समझ जाएगा। बट ना होमवर्क से इस बैच में डरना नहीं है आपको। मैं देखो ये डेमो लेक्चर्स है, मैं क्लियरली डेमो में भी होमवर्क दे रहा हूँ, मैं क्लियरली बता रहा हूँ कि मेरा स्टाइल क्या रहेगा। मैंने फर्स्ट डे आपको बोला पांच छह सात होमवर्क रहेंगे, तो देखो है भाई होमवर्क है, आपकी सेल्फ स्टडी वही है। और आप होमवर्क करके आओ, मैं आपको प्रिंटेड आंसर्स नहीं दिखाता हूँ, मैं आपके साथ सॉल्व ही करता हूँ, बट आप कर कर आओ, ये मेरी इच्छा है। ओके, तो चलिए अब एक क्वेश्चन टेंथ सॉल्व कर लेते हैं। इलेवन ट्वेल्व थर्टीन आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। पहले के तीन और ये तीन, टोटल छह होमवर्क है आपके। तो टेंथ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। The operating and total leverages are two and five respectively, मतलब फाइनेंशियल लेवरेज तो आसानी से आ जाएगा भाई। ऑपरेटिंग लेवरेज अगर ये है, फाइनेंस टोटल अगर ये है, तो फाइव बाई टू करेंगे तो टू पॉइंट फाइव मेरा फाइनेंशियल लेवरेज आ गया। देन <clears throat> टोटल लेवरेज मतलब क्या, combined leverage. Okay, the total variable cost at the existing level of operations amounts to six lakh fifty thousand. तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना है आपका, सिक्स लैक्स फिफ्टी है अभी के लेवल पर। The interest expense and dividend on preference shares, ये देखो डिविडेंड ऑन प्रेफरेंस शेयर्स दिया हुआ है, कितना है थर्टी सिक्स थाउजेंड। इंटरेस्ट एक्सपेंस भी दिया हुआ है, कितना है सेवेंटी फाइव थाउजेंड रेस्पेक्टिवली बोला ना आगे। तो इंटरेस्ट आपका सेवेंटी फाइव है और प्रेफरेंस डिविडेंड आपका थर्टी सिक्स थाउजेंड है। कॉर्पोरेट टैक्स रेट इज सिक्सटी परसेंट, तो टैक्स का रेट आपको सिक्सटी परसेंट दिया है। What is the sales revenue of the company, what is the sales revenue of the company? भाई साहब इसका मतलब आपको लेवरेज दिए हुए और आपको रिवर्स जाकर सेल्स तक पहुंचना है, बिल्कुल सही है, वो भी प्रेफरेंस डिविडेंड के साथ, बिल्कुल सही है, मजा आएगा सॉल्व करने में। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो आपको ऑपरेटिंग लेवरेज दिया है, कंबाइंड लेवरेज दिया है, तो टोटल आप डीएफएल निकाल लो पहले। फिर आपके पास वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है, नो प्रॉब्लम। इंटरेस्ट एक्सपेंस दिया है, प्रेफरेंस डिविडेंड का अमाउंट दिया है, टैक्स भी दिया है। तो एक काम करो ना, डीएफएल के फॉर्मूले को पुटअप करो। आपके पास ईबीआईटी नहीं पता है बट माइनस इंटरेस्ट पता है, minus PD upon one minus tax भी पता है, और डीएफएल तो हमने निकाला ही है, तो खत्म बात, ईबीआईटी आ जाएगा। एक बार ईबीआईटी आएगा तो सब निकाल लेंगे बाकी चीजें। यस, याद रखिए EBIT is the connecting link between financial part and operating part. Financial part और ऑपरेटिंग पार्ट का कनेक्टिंग लिंक जो कड़ी है ना वो ईबीआईटी है, याद रखिए ये बात। ओके, तो चलो टेंथ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं फटाफट फटाफट, पांच मिनट में तीन मिनट में खत्म कर लेंगे इसको। सब लोग मेरे साथ जुड़े रहिए। क्वेश्चन नंबर टेन, पेज नंबर क्या है वो? इलेवन ट्वेल्व थर्टीन आपका होमवर्क है, पेज नंबर ट्वेंटी पर है। क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो पेज नंबर ट्वेंटी पर है और हमको सबसे पहले डीएफएल निकालना है। DFL is equal to DCL divided by DOL, five by two, two point five times is my DFL. Very good, TFL आ गया सर। अब हम यूज करेंगे formula DFL is equal to EBIT divided by EBIT minus interest minus preference dividend divided by one minus tax. Preference dividend divided by one minus tax. तो चलिए हमारे पास सभी आइटम्स रेडी है ईबीआईटी छोड़कर। 2.5 is equal to EBIT upon EBIT minus interest का अमाउंट कितना है बोलिए। इंटरेस्ट का अमाउंट सर 75,000 है, माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड का अमाउंट कितना है 36,000 है सर, डिवाइडेड बाय वन माइनस आपका टैक्स का रेट कितना है पॉइंट सिक्स है सर, सिक्सटी परसेंट। तो बढ़िया, इसको सॉल्व अगर मैं करूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। पहले कैसे सॉल्व करते हैं मैथ्स के दुश्मनों, अच्छे से देखो, ठीक है। थर्टी सिक्स थाउजेंड को डिवाइड बाय पॉइंट फोर कर लो, नाइन्टी थाउजेंड आएगा। नाइन्टी थाउजेंड अगर आपका आ रहा है उसको सेवेंटी फाइव थाउजेंड के साथ ऐड करो, प्लस सेवेंटी फाइव थाउजेंड। क्यों सर उसको क्यों ऐड कर रहे हैं? बिकॉज माइनस एंड माइनस है ना दोनों, ईबीआईटी में से ये दोनों भी माइनस हो रहे हैं ना, तो इकट्ठा एक साथ एडिशन करके माइनस कर दो। तो two point five is equal to EBIT upon ईबीआईटी माइनस दोनों का एडिशन इज 1,65,000, तो दोनों भी माइनस हो रहे तो इकट्ठा टोटल लेकर माइनस कर दिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो मैथ्स के दुश्मनों डिनोमिनेटर अपोजिट साइड जाता है ना, तो वो ईबीआईटी 2.5 से मल्टीप्लाई होता है, मगर 1,65,000 भी 2.5 से मल्टीप्लाई होता है और दोनों के बीच माइनस साइन होती है। तो फिर यहां पर आंसर आएगा 2.5 ईबीआईटी, माइनस की जगह minus, and now 1,65,000 into 2.5, 4,12,500 is equal to, जब हम ईबीआईटी बोलते हैं मतलब वो 1 ईबीआईटी रहता है, is equal to 1 EBIT। Therefore क्या होगा दोस्तों इसका आंसर, 1.5 EBIT is equal to 4,12,500। Therefore EBIT is equal to 4,12,500 divided by 1.5, 4,12,500 divided by 1.5, that comes to 2,75,000. 2,75,000 ये आ गया। अब आपको रिवर्स जाना था, मैंने बोला था आपको सेल्स तक पहुंचना था, ईबीआईटी तक तो पहुंच ही गए हो। थोड़ा दो मिनट के लिए रफ में अगर मैं आपको इनकम स्टेटमेंट ड्रॉ करूं, sales minus variable cost will give you contribution, minus fixed cost will give you EBIT। तो यहां तक तो पहुंच ही गए। अब बस ऑपरेटिंग पार्ट में घुसने की बारी आ गई है। Contribution by EBIT formula use कर सकते हैं डीओएल के लिए, और डीओएल रेडी अपने पास, ईबीआईटी रेडी है, कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। कंट्रीब्यूशन अगर आ गया तो ये तो क्वेश्चन में दिया हुआ 6 लाख रुपए है, ये तो क्वेश्चन में दिया है कि आपका वेरिएबल कॉस्ट जो है वो 6,50,000 है, 6.5 लाख है। तो बस दोनों को ऐड करके आप रिवर्स कर रहे हो, सेल्स आ गया। Contribution plus variable cost will give you sales. तो अब क्या करना होगा सर, अब आपको डीओएल यूज करना है बेटा। DOL is equal to contribution by EBIT। DOL कितना दिया है क्वेश्चन में, 2 टाइम्स है, तो 2 is equal to contribution by 2,75,000। Therefore contribution is equal to 5,50,000. Contribution is equal to 5,50,000 and therefore contribution 5.5 आ गया है। तो भाई साहब रिवर्स जाओ और इन दोनों को ऐड करके हमको सेल्स मिल जाएगा ना। यस सर, सेल्स भी आ गया। Sales is equal to 5,50,000 plus 6,50,000, तो फाइनल आंसर आपका कितना आ गया? ट्वेल्व लाख रुपीज आ गया। फाइनल आंसर आपके सेल्स का कितना है? ट्वेल्व लाख रुपीज है। वेरी गुड वेरी गुड, चलो बढ़िया है। तो यहाँ तक तो हम पहुंच गए, हमने टेंथ क्वेश्चन सॉल्व किया। अब अच्छे से देख लो, आपका eleventh question, twelfth question, thirteenth question homework है, और उसके अलावा और तीन होमवर्क मैंने दिए आपको, फोर्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, टोटल कितने हो गए? छह होमवर्क हो गए। एग्जाम ओरिएंटेड बैच है, सेल्फ स्टडी इसी को बोलते हैं। आप करोगे, हम लोग नेक्स्ट डे फिर से सॉल्व करेंगे। मैं प्रिंटेड आंसर्स नहीं दिखाता हूं आपको, हम फिर से सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलो, तो ये था आपका एक ऐसा क्वेश्चन जिसमें हमने प्रेफरेंस डिविडेंड पहली बार यूज कर कर आंसर निकाला है, ठीक है। प्रेफरेंस डिविडेंड यूज करके हमने आंसर निकाला है। चलो, सी यू एवरीवन। आप वापस से एक बार देख लेना और सॉल्व करना तीन क्वेश्चंस, ओके।